So I welcome you all New Indian Era. आप सबका New Indian Era में स्वागत है। Hi, myself Ajay Dubey, I am a professor of physics. So I welcome you all in New Indian Era. आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। बच्चों, इस <clears throat> सेशन में हम आपको रोटेशनल डायनेमिक्स के क्रैश कोर्स रिवीजन कराने वाले हैं, जो कि आपके पूरा सीईटी एग्जाम के ऊपर बेस रहने वाला है। So I would like to tell you all कि आप सब इस वन शॉट लेक्चर को अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करिए और try to understand all the concept, हर एक कंसेप्ट को अच्छे से समझने की कोशिश करिए। सो I will try कि मैं आपको इस वन शॉट सेशन में पूरा का पूरा रोटेशनल डायनामिक्स आपको अच्छे से क्लियर कर दूं, और इस बेस पे हम अगले सेशन में इस चैप्टर के जो भी MCQs हैं जो आपके MHT CET Examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, उन सबको हम लोग क्या करने वाले हैं, सॉल्व आउट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन ऑफ रोटेशनल डायनामिक्स। तो आप सबका स्वागत है। सो बच्चों, class twelfth chapter rotational dynamics, this is what the first chapter of your physics 1. आपके फिजिक्स 1 का पहला चैप्टर है जिसका नाम रोटेशनल डायनामिक्स, और जो कि हम पूरे वन शॉट रिवीजन में इसको पूरा क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। So I think this is my first lecture in front of you all. So I know that you all knows well what is physics. So in short way I would like to tell you that physics में ज़्यादा कुछ टेंशन नहीं लेने का। स्टूडेंट्स ऑलवेज गेट टेंशन, हमेशा बच्चों के दिमाग में रहता है बाबा फिजिक्स है, physics is very hard. No, physics is very simple, बहुत आसान होता है। फिजिक्स को अंडरस्टैंडिंग करने के लिए आपको बस दो चीज़ें ध्यान देना पड़ेगा, डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनर्जीज, आपको एनर्जी के बारे में जानकारी लेना पड़ेगा कि एनर्जीज क्या होते हैं, और आपको मैटर्स, आपको एनर्जी और मैटर्स की अगर पूरी जानकारी है तो इसके बेस पे आप फिजिक्स को अच्छे से अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो। तो बच्चों फिजिक्स में जब भी आप चैप्टर, कोई भी चैप्टर स्टार्ट करते हो तो chapter either is belong from energy topic और मैटर, एनर्जी और मैटर से ही पूरा पूरा कंसेप्ट रहता है। और उसमें आप सबको पता ही रहेगा कि इसमें एनर्जी क्या होता है, energy is what the capacity to do a work, and matters क्या होता है, anything in this universe which occupy space and have some masses. तो वो सब क्या होता है, मैटर्स होते हैं जिसके पास क्या होता है, स्पेस ऑक्यूपाई करने की ऑक्यूपिटी रहती है, उसके बाद उसके पास कुछ मास कंटेन करता है, तो वो सब मैटर्स कहलाता है। मैटर्स को आपने मोस्टली तीन फॉर्म में देखा होगा, जो कि क्या होते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, जो कि आपको हमेशा सॉलिड, लिक्विड एंड गैस में दिखाई देते होंगे, जो कि हम क्या कहते हैं, state of matter, solid, liquid and gas. In form में आपने मैटर्स को देखा होगा। और एनर्जी तो हर टाइप का एनर्जी आपने देखा होगा, जैसे कि आपने काइनेटिक एनर्जी देखा है, पोटेंशियल एनर्जी देखा है, लाइट एनर्जी देखा है, कोल्ड एनर्जी देखा है, हॉट एनर्जी देखा है, केमिकल एनर्जी देखा है। देर आर दुनिया भर के टाइप्स ऑफ एनर्जी। तो हर एक टाइप्स के एनर्जी से कौन डील करता है? फिजिक्स डील करता है, ठीक है। और हर एक काइंड्स ऑफ मैटर्स से कौन डील करता है? फिजिक्स डील करता है। फिजिक्स में हमेशा एनर्जी और मैटर्स की क्या करते हैं बच्चों? स्टडी करते हैं, ठीक है। आगे तो फिजिक्स में हम जो पहला चैप्टर चालू करने जा रहे हैं आपके क्लास ट्वेल्थ का, उसका नाम आ गया है रोटेशनल डायनामिक्स, जो कि आपके सामने दिख रहा है। रोटेशनल डायनामिक्स, बच्चों रोटेशनल डायनामिक्स को समझने से पहले हम पहले समझेंगे कि मैकेनिक्स क्या होता है, right. What is the meaning of mechanics? So you all well familiar, आपको बहुत लोगों को पता भी रहेगा mechanics is what about motion. Mechanics मतलब मोशन होता है, मतलब जो भी चीज़ें हम मोशन से रिलेटेड पढ़ाई करते हैं वो सब मैकेनिक्स के अंदर आता है। यस, तो स्टडी ऑफ मोशन और फोर्सेस एक्टिंग ऑन बॉडी। जब कोई बॉडी के ऊपर फोर्स एक्ट करता है तो ऑब्वियसली बॉडी क्या करेगा? मोशन परफॉर्म करेगा। तो इन शॉर्ट आपको मैकेनिक्स में इतना समझना है कि mechanics is nothing but what the, the study of the motion. तो मोशन के, अ, फॉर्म को स्टडी करना ही क्या कहलाता है? मैकेनिक्स कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। जो मैकेनिक्स होता है ये आपको मार्केट में दो टाइप से मिलेगा, ठीक है, is of two types. Market में आपको मैकेनिक्स दो टाइप से मिलेगा, मतलब you can understand the mechanics by two ways. One is what? Statics. पहला क्या होता है? स्टैटिक्स। सेकंड क्या होता है? काइनेटिक्स। मैकेनिक्स मतलब होता है मोशन। मोशन दो पार्ट में हम पढ़ सकते हैं, एक होता है स्टैटिक्स और एक होता है बच्चों काइनेटिक्स। तो स्टडी उसका आप दो टाइप से करेंगे, स्टैटिक्स और काइनेटिक्स से। अब देखते हैं स्टैटिक्स क्या होता है। Study of object at rest. वो ऑब्जेक्ट जो किस पे रहता है? रेस्ट मोशन पे, रेस्ट, रेस्ट पर रहता है। अगर उसमें कोई मोशन है तो उसकी स्टडी करना क्या कहलाता है आपका? स्टैटिक कहलाता है। अगला क्या होता है? काइनेटिक्स होता है। क्या होता है बच्चों? काइनेटिक्स। काइनेटिक्स मतलब क्या होता है? Study of object in motion. Study of object in motion मतलब वह ऑब्जेक्ट जो मोशन में है, ठीक है, मतलब वो मूवमेंट कर रहा है, वो हिल डुल रहा है, मतलब अपने प्लेस से वो क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। जिसमें मोशन मतलब मूवमेंट रहेगा, मूव करेगा तो वो आपके काइनेटिक्स में आएगा। जो जगह पे रहेगा लेकिन फिर भी मोशन परफॉर्म कर रहा है तो वो किसमें आएगा? स्टैटिक्स में आएगा, ठीक है। जो जगह पे होके मोशन परफॉर्म करता है बच्चों वो सब स्टैटिक्स में आते हैं। और जो क्या करते हैं, अपना प्लेस चेंज करके मोशन परफॉर्म करते हैं या फिर अपने <clears throat> कुछ डिस्प्लेसमेंट अकर्स करते हैं ड्यूरिंग द मोशन, तो सब किसके अंदर आते हैं? काइनेटिक्स के अंदर आते हैं। आगे बढ़ते हैं अब बच्चों यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान देना पड़ेगा, स्टैटिक्स के तो अलग कुछ पार्ट नहीं है, लेकिन जो आपका काइनेटिक्स है उसके कुछ अलग पार्ट हैं, राइट। तो काइनेटिक्स को आप हम दो टाइप से पढ़ेंगे, एक होता है काइनेमेटिक्स और एक होता है बच्चों डायनामिक्स, ठीक है। तो बच्चों चैप्टर का हमारा नाम था रोटेशनल डायनामिक्स, तो डायनामिक्स आपका यहाँ पर आया है, ठीक है। तो हम डायनामिक्स में डिटेल में जाएंगे, जस्ट वेट एंड वॉच, ठीक है। यहाँ पे और आपको बताता हूँ कि जो काइनेटिक्स के जो टाइप्स है वो कैसे एक्ट करते हैं, ठीक है। सो लेट्स सी here, देखो यहाँ पर बच्चों, यहाँ पे जो काइनेटिक्स होता है ये आपका दो टाइप से होता है, एक है आपका काइनेमेटिक्स और एक होता है डायनामिक्स। काइनेमेटिक्स में क्या होता है, फोर्स को हम हाईलाइट नहीं करते हैं, और डायनामिक्स में क्या होता है, हम फोर्स को यहाँ पे हाईलाइट करते हैं। मतलब यहाँ पे आपको फोर्स को अज्यूम नहीं करना है और इन दिस केस आपको फोर्स को अज्यूम करना है, ठीक है। यहाँ पर और चीज देखते हैं, एक सेकेंड, या so object in motion, kinematics क्या होता है, object in motion without considering motion, without considering force, ठीक। तो उसमें क्या आपको मैंने पहले बता दिया था कि बच्चों काइनेमेटिक्स में क्या होता है कि आपको फोर्स को कंसीडर नहीं करना है। In this we don't have to consider the force, yes. और in this object in motion with considering force, मतलब आपको इसमें फोर्स को क्या करना है, लेना है, मतलब you have to allow the force here and here you don't have to allow the force. आपको इसमें फोर्स को कंसीडर नहीं करना है और उसमें आपको फोर्स को कंसीडर करना है, यस। मतलब इसमें भी फोर्स ऐड करता है लेकिन आपको फोर्स को कंसीडर नहीं करना है। इसमें फोर्स ऐड करना है लेकिन इसमें फोर्स को कंसीडर करके आपको क्या करना है, आगे बढ़ना है। नेक्स्ट, यस, तो आपका चैप्टर यहाँ से स्टार्ट होता है। The chapter start from actually here, ठीक है। यहाँ से हम देखते हैं जो भी हमने इससे पहले देखा है दैट वाज ऑल बेसिक, कुछ बेसिक पार्ट थे जो हमें जानना बहुत जरूरी था। So now we are starting our chapter from here, ठीक है। सो बच्चों rotational dynamics, yes, rotational dynamics दो चीजों का कॉम्बिनेशन है, यस। इसके पहले के जो स्टूडेंट्स हुआ करते थे लाइक, सो उनको ये चैप्टर दो पार्ट में डिवाइड होके आता था, आई मीन दो अलग-अलग टॉपिक्स थे, one was circular motion and one was rotational motion. लेकिन अर्लियर अभी क्या हो गया है, इन दोनों को कंबाइन करके एक चैप्टर डिजाइन किया गया है, उसका नाम है रोटेशनल डायनामिक्स। तो रोटेशनल डायनामिक्स के अंदर अपन को क्या पढ़ना है बच्चों, here we have to study about circular motion and rotational motion. तो आपको इसमें पूरा सर्कुलर मोशन और रोटेशनल मोशन से ही रिगार्डिंग टॉपिक्स को कवर करना है, ठीक है, जो कि मैं आपको इस वन शॉट वीडियो में पूरा क्लियर करने वाला हूँ। जस्ट वेट एंड वॉच, देखते जाइए। आइए देखते हैं कि सबसे पहले सर्कुलर मोशन और रोटेशनल मोशन एक्चुअली होता क्या है, इसको वन शॉट में देखते हैं।
यस, तो बच्चों सर्कुलर मोशन कैसा होता है? The motion along circumference of circle. Yes, वह मोशन सर्कुलर मोशन कहलाता है जिसमें कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट किसी पॉइंट सेंटर ऑब्जेक्ट के चारों तरफ क्या करता है, रिवॉल्यूशन करता है, ठीक है। तो वो जो मोशन करता है उसे क्या कहते हैं, सर्कुलर मोशन कहते हैं। Here you can see here, आप यहाँ पर देख सकते हो, सपोज जैसे कि मैंने आपको दिखाया है बच्चों, यहाँ पर आपको क्या दिखाया गया, सन दिखाया गया। Sun is at at what, centre, sun को सेंटर पे रखा गया है। And we all know that, जैसे कि हम सबको पता है सन के जो ऑर्बिट है, ठीक है, उस ऑर्बिट पे, एक ऑर्बिट पे हमारा अर्थ क्या करता है, चारों तरफ क्या करता है, रिवॉल्व करता है, ठीक है। तो सन के जो उसके चारों तरफ जो रिवॉल्यूशन हमारा अर्थ कर रहा है, तो अर्थ क्या परफॉर्म कर रहा है, सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है। तो जो सन है उसके चारों तरफ अर्थ का जो रिवोल्यूशन है वो कौन से मोशन में आएगा, सर्कुलर मोशन आएगा। तो यहाँ पे अर्थ हमारा सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है अराउंड द सन, ठीक है। यस, आ जाओ यहाँ पे रोटेशनल मोशन बच्चों। Rotational motion is what, it is a motion of an object about an axis passing through object itself. Yes, इसमें क्या होता है, इसमें आपको एक पॉइंट ऑब्जेक्ट लेना था, ठीक है। इसमें पॉइंट ऑब्जेक्ट एक किसी, अ, सेंट्रल ऑब्जेक्ट के चारों तरफ कैसे मोशन करता है उसे हम क्या कहते हैं, सर्कुलर मोशन कहते हैं। यस, लेकिन इन दिस केस आपको रोटेशनल मोशन में थोड़ा सा कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। इसमें आपको क्या करना है, पूरे सिस्टम को लेके चलना है। यस, इसमें क्या होता है, जैसे कि आपको पता है, वी नो दैट जब हमारा अर्थ, व्हेन आवर धरती मैया is revolving around the sun, जब हमारा अर्थ क्या करता है, सन के चारों तरफ रिवॉल्व करता है तो सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है। यस, वी नो दैट, हम सबको पता है। लेकिन सर रोटेशनल मोशन में एक्चुअली होता क्या है, रोटेशनल मोशन मतलब जैसे कि जब सन, सन, जब सन के चारों तरफ हमारा अर्थ रोटे मतलब रिवॉल्यूशन करता है तो अर्थ खुद को भी क्या करता है, रोटेट करता है, मतलब घुमाता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है वो पूरे अपने आप अपने सिस्टम को भी क्या करता है, सर्कुलेट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा अर्थ है वो अपने आप को क्या करता रहता है, रोटेट करता रहता है, ठीक है। तो जब कोई सिस्टम अप, पूरा अपने आप को रोटेट करता है, मतलब पूरा सर्कुलर ऑब्जेक्ट में क्या करता है, रिवॉल्यूशन परफॉर्म करता है, तो उस मोशन को अपन क्या कहते हैं, रोटेशनल मोशन। जैसे कि मान लो आ, कोई आपने देखा होगा बचपन में ऐसा कोई, आ, आपका कोई एक्सेस रहता है, एक्सेस से कोई जुड़ा हुआ कोई ऑर्बिट, आपका ऑर्बिट रहता है, उस ऑर्बिट को आप ऐसे कहीं घुमा देते हैं तो ऐसे कैसे घूमता रहता है, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है, विद रिस्पेक्ट टू आपका एक्सेस वो पूरा सिस्टम क्या कर रहा है, घूम रहा है, ठीक है। तो पूरा सिस्टम क्या कर रहा है, आपका रोटेशनल मोशन परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो रोटेशनल मोशन में आपको पूरा सिस्टम को घुमाना है, ठीक है। और सर्कुलर मोशन में क्या होता है, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट दूसरे किसी पॉइंट ऑब्जेक्ट की चारों तरफ क्या मारता है, चक्कर मारता है। ये आपको क्या करना है, डिफरेंस को ध्यान देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
यस बच्चों, यहाँ पे आ जाओ, कुछ नोट पार्ट है जो हमें क्या करना है, ध्यान देना है, right. What is this? Circular motion is accelerated motion. Yes, circular motion क्या होता है बच्चों? एक्सेलरेटेड मोशन होता है। क्यों? क्योंकि जब सर्कुलर मोशन होता है तो जो भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता रहता है उसका एक वेलोसिटी रहता है और वो अपने अलग-अलग पॉइंट पे वेलोसिटी चेंज करता रहता है, और वेलोसिटी चेंज होता है तो क्या आ जाता है? एक्सेलरेशन आ जाता है, ठीक है। तो उसको हम क्या कर सकते हैं? एक्सेलरेटेड मोशन कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, it is a periodic motion. Yes, जब सर्कुलर मोशन परफॉर्म होता है कोई ऑब्जेक्ट, उसका एक फिक्स टाइम पीरियड रहता है। इस टाइम पीरियड में क्या करता है, अपना पूरा रिवॉल्यूशन क्या करता है, कंप्लीट करता है, ठीक है। तो उसको हम क्या कह सकते हैं बच्चों, पीरियोडिक मोशन कह सकते हैं, ठीक है। पीरियोडिक मतलब क्या होता है, जब कोई ऑब्जेक्ट अपना रिवॉल्यूशन एक इंटरवल ऑफ टाइम पे, फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम पे बच्चों, फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम पे क्या करता है, पूरा कंप्लीट करता है रिवॉल्यूशन, तो वो क्या कहलाता है आपका, पीरियोडिक मोशन कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, types of circular motion. Next topic is what, types of circular motion. Types of circular motion क्या होता है बच्चों? Here two types. यहाँ पे आपको दो टाइप्स का आपको सर्कुलर मोशन आपको दिखाई देंगे, ठीक है। One is what, uniform circular motion, and second is what, non uniform circular motion. एक होता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और दूसरा क्या होता है, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। नाउ दिमाग में ये आ रहा होगा सर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है और नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है, what are the actually difference, इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। यूनिफॉर्म में बच्चों क्या रहता है, आपका जो स्पीड रहता है मोशन का, ठीक है, जो भी फिनोमेना हो रहा है ड्यूरिंग द मोशन, वो क्या रहता है, उसमें स्पीड आपका कांस्टेंट रहता है। और नॉन यूनिफॉर्म में क्या रहता है, speed is not constant. Yes, तो नॉन यूनिफॉर्म में क्या रहता है बच्चों, always remember speed is not constant, speed constant नहीं रहेगा। यस, जैसे कि मैं आपको एक चीज बताता हूँ, <clears throat> हमारा जो, अ, अर्थ है, ठीक है, वो सन के चारों तरफ क्या करता है, रिवॉल्यूशन कर रहा है, ठीक है, सर्कुलर मोशन कर रहा है। तो हमारा अर्थ एक फिक्स टाइम पीरियड में एक फिक्स स्पीड से सन्नी भाई के चारों तरफ क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है, ठीक है। तो वो चक्कर क्या है, फिक्स है, three sixty five days, three sixty five days, या सुनो, मतलब वहां पर जो आपका जो time duration is what, fix, ठीक है, वो लीप ईयर को आप इग्नोर करना है, ठीक है, लेकिन वहां पर जो हमेशा का जो रहता है आपका, वो आपको उसमें क्या पता चलेगा, स्पीड इज ऑलवेज कांस्टेंट। तो आपका यहाँ revolution of earth around the sun, you can say that, uh, it is what, uniform motion. वहां पे हमारा अर्थ सन के रिगार्ड में चारों तरफ क्या कर रहा है, यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन में वहां पे स्पीड फिक्स नहीं रहता बच्चों, वहां पे स्पीड क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है, ड्यू टू उसके, uh, डिस्टेंस या ड्यू टू उसका टाइम पीरियड, कुछ तो उसकी इश्यूज की वजह से वहां पे स्पीड क्या हो जाता है, कांस्टेंट नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Yes yes, very important, ठीक है। कुछ जरूरी बातें, ठीक, सम बेसिक वेरिएबल्स जो कि आपको याद रहना चाहिए, right, it is, it is very important. एक होता है लीनियर और एक होता है एंगुलर, ठीक है। लीनियर क्या होता है, एंगुलर क्या होता है, ठीक है। लीनियर मतलब जैसे कि कोई हॉरिजॉन्टल सरफेस है, कोई हॉरिजॉन्टल रोड है, उस पे अपना कोई मोशन हो रहा है, जैसे कि मैं चल रहा हूँ, ठीक है, I am walking on this horizontal road. Suppose मैं हॉरिजॉन्टल रोड पे, कोई सीधा रोड है, ठीक है, उस पे मैं, uh, गाड़ी चला रहा हूँ, ढूम ढूम लाइक दिस, और सपोज मैं ड्राइव कर रहा हूँ, I am doing any motion, मैं चल रहा हूँ या कुछ ड्राइव कर रहा हूँ, व्हाटएवर, ठीक है। तो उसमें जो भी मोशन हो रहा है, मतलब प्लेन सरफेस पे, ठीक है, प्लेन रोड पे जो मोशन होते हैं, तो सब किस पे आते हैं बेटा, आपके लीनियर मोशन में आते हैं, ठीक है। लेकिन अगर वो मैं समझ, समझो कि, आ, किसी, आ, सर्कुलर पाथ में कर रहा हूँ वो मोशन, ठीक है, तो वो किसमें आएगा बेटा, एंगुलर में आएगा। किसमें आएगा, एंगुलर, ठीक है। तो उस मोशन को अपन क्या कहेंगे, एंगुलर मोशन कहेंगे। जैसे कि, अ, अगर आपको बताऊं, जो हमारा अर्थ है, यस, हमारा अर्थ है, मतलब जो भी प्लेनेट हमारे हैं, हमारे <clears throat> सोलर सिस्टम में, वो सबके सब क्या कर रहे हैं, वो सन के चारों तरफ गोला गोला घूम रहे हैं, ये सुनो, मतलब सर्कल में चक्कर मार रहे हैं, किसके चारों तरफ, सन के चारों तरफ। तो वहां पे all planet is performing what, angular motion. तो वहां पे जितने प्लेनेट हैं सन के रिस्पेक्ट में क्या परफॉर्म कर रहे हैं, एंगुलर मोशन परफॉर्म कर रहे हैं। तो एंगुलर मोशन हमेशा किसमें होता है, सर्कुलर फॉर्म में होता है, ठीक है। जब सर्कल आ जाता है, कर्व शेप आ जाता है, तो वहां पे मोशन आपका किसमें हो जाता है, एंगुलर में हो जाता है, यस। लेकिन अगर आप किसी प्लेन सरफेस पे आप क्या कर रहे हो, राइट कर रहे हो, वॉक कर रहे हो, चल रहे हो, दौड़ रहे हो, whatever you doing on the plane surface, तो all the motion is regard as linear motion. तो सब किसके अंदर आएगा बच्चों, लीनियर मोशन के अंदर आएगा, यस, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होने का। तो कुछ चीजें जहां पे आपको क्या करना है, ध्यान देना है, ठीक है। क्या ध्यान देना आपको, यस, आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जो लीनियर मोशन होता है बच्चों, लीनियर मोशन, लीनियर मोशन में जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको अपन एस से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं बच्चों, एस से, ठीक है। और जो एंगुलर मोशन होता है उसके अंदर जो हमारा डिस्प्लेसमेंट रहता है वो किसमें रहता है, थीटा में रहता है, अंडरस्टैंड। Now linear motion में जो हमारा वेलोसिटी रहता है बेटा वो v से रहता है, v से डिनोट करते हैं, ठीक है। और वही हमारा अगर एंगुलर मोशन में वेलोसिटी की बात करें तो वो ओमेगा में हो जाता है, ठीक है। मैं आपको उसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन इंट्रोड्यूस कर रहा हूं जो कि बहुत ही जरूरी है। बच्चे हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी एंगुलर में ये वाला मतलब सिंबल इस्तेमाल करते हैं और कभी लीनियर में ये वाला इस्तेमाल कर देते हैं, because of lack of knowledge. तो आपको इतना पता होना चाहिए बच्चों कि यहाँ पे लीनियर में वेलोसिटी के लिए भी होता है, एंगुलर में ओमेगा होता है।
Okay guys, so I was telling you that, मैं आपको बता रहा था कि, अ, यहाँ पे एक्सेलरेशन जो होता है वो लीनियर में ए सिंबल से अपन क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। बट वाइल इन, uh, एंगुलर ये हमारा क्या हो जाता है, अल्फा हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा, अल्फा, ठीक है। ये सिंबल्स आपको याद रखना है। यस, अगर आपको रोटेशनल डायनामिक्स में कुछ धमाल करना है तो ये सिंबल आपको याद रखना है। अगर आपको उसमें कंफ्यूजन रहेगा तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाओगे। सो डोंट कंफ्यूज, इसको बस अच्छे से चार्ट को देख लो, आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। यस, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है बेटा, what is the relation between linear and angular motion? Yes, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर रिलेशन कैसे आप निकालें बिटवीन लीनियर एंड एंगुलर। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। यस, क्या करना अभी आपको नहीं बताया था, just now I told you, अभी मैंने आपको बताया था। क्या बताया था बच्चों, लीनियर में ऐसा लीनियर लिखो, ऐसे आप एंगुलर देखो, राइट। इसमें क्या है, लीनियर में जो हमारा डिस्प्लेसमेंट होता है डिस, वो एस से रहता है, राइट। हमारा जो वेलोसिटी रहता है वेल, ये आपका वी में रहता है, राइट। आपका एक्सेलरेशन जो रहता है इसमें ए से रहता है, ठीक है। And we all know that displacement इसमें थीटा से रहता है, वेलोसिटी इसमें ओमेगा से डिनोट करते हैं, एंड एक्सेलरेशन इसमें अपन अल्फा से डिनोट करते हैं। ये तो अभी अभी देखा था। यस, तो मैं कुछ बड़ा काम नहीं कर रहा हूँ बच्चों, मैं आपको रिलेशन बताने का काम कर रहा हूँ जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर अपने नोट्स में बता के रखा है। यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये कैसे डिराइव हुआ, ठीक है। तो आपको कुछ ज़्यादा दिमाग यहाँ फिलहाल नहीं लगाना है, जस्ट अंडरस्टैंडिंग करना है कि कैसे हुआ। ऐसा लिखा लीनियर एंगुलर को सामने सामने कर देने का। यस, तो आपको <clears throat> पता है जो भी, अ, एक्टिविटी होता है, चाहे डिस्प्लेसमेंट हो, चाहे वेलोसिटी हो, चाहे एक्सेलरेशन हो, सब में डिस्टेंस मैंडेटरी रहता है, ठीक है। तो डिस्टेंस को आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, कॉल आउट करना पड़ेगा। डिस्टेंस क्या रहेगा, आर। सबको आर से क्या कर दो, एसोसिएट कर दो। यस, तो आपका जो रिलेशन बन गया S is equal to R theta, V equal to R omega and A equal to R alpha. This shows the relation between what, linear and angular motion. तो लीनियर एंड एंगुलर मोशन का जो भी हमारा रिलेशन है यही रहता है, ठीक है। ये चीज आपको क्या करना है, ध्यान देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कम फटाफट कम। यस, अगला टॉपिक हमारा आया है बच्चों, vehicle on horizontal curve road. Yes, very important and very interesting. या क्या होता है यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा कि, अ, लाइक uh, कोई रोड है, ठीक है, आ, उस रोड पे मतलब आप ऐसे चल रहे हो, सीधा चल रहे हो, अचानक से उस रोड पे टर्न आ जाता है, ठीक है, मतलब आपके सामने कोई रोड है, ठीक है, एक सेकेंड, यस, आपके सामने कोई रोड है, राइट, वो रोड ऐसे जा रहे हो, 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 अचानक से ऐसा आपको क्या करना है, हल्का सा घुमाव आ गया रास्ते पे, मतलब आपको क्या आ गया, टर्न आ गया हल्का सा, ठीक है। तो ये टर्न कैसा है, कर्व है, ठीक है, हल्का सा टर्न को क्या कह सकते हैं, कर्व कह सकते हैं, मतलब हमारा रोड कैसा है, कर्व रोड है, ठीक है, दिस इज व्हाट, राइट, ये हमारा रोड कैसा है बच्चों, कर्व रोड है। कर्व रोड मतलब हल्का सा घुमावदार रास्ता, ठीक है। अब इसमें अगर हमें क्या करना है, गाड़ी चलाना है, ठीक है, ऐसे रोड पे अगर हमें क्या करना है, कुछ ड्राइव करना है, कार ड्राइव करना है, बाइक चला चलाना है, ठीक है, तो उसमें हम कैसे हम चलाएँ गाड़ी को, हमारा मैक्सिमम या मिनिमम हमारा स्पीड क्या होना चाहिए, कैसे कैलकुलेट करें, कितने स्पीड में अगर हम ज़्यादा जाएँगे तो हमारा गाड़ी बाहर चला जाएगा, कितने स्पीड में अगर हम संभाल के चलेंगे तो हमारा स्पीड अच्छा रहेगा, हम कंफर्टेबल ड्राइव कर सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो वो सब निकालने का मैं आपको छोटा सा ट्रिक बताऊंगा। On that, on that base you can easily calculate the, uh, maximum और मिनिमम सेफ स्पीड, ठीक है ना। तो कैसे होता है बच्चों, यहाँ पे जो आपके सामने जो पिक्चर दिख रहा है उस पिक्चर में मैं हल एक कर्व रोड को डिजाइन किया हूँ। उस कर्व रोड में आपके सामने यहाँ पे मैंने अपने हिसाब से एक गाड़ी डिजाइन किया है। Yes, this is my design. So बच्चों यहाँ पे दिस इज व्हाट, एक गाड़ी है, गाड़ी क्या कर रहा है, इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है। आपका जो गाड़ी है इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है। सो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो उसके पास क्या रहेगा, वेलोसिटी रहेगा। लेकिन वेलोसिटी कितना होगा अभी हमें पता नहीं है, लेकिन वेलोसिटी तो रहेगा ही बॉस, क्योंकि वेलोसिटी नहीं रहेगा तो मोशन करेगा नहीं, मतलब आगे बढ़ेगा नहीं। ये सुनो, तो यहाँ पर कोई हमारा व्हीकल जो क्या कर रहा है, इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है। तो इसका कैसा रोड है, घुमावदार है, घुमाव कैसा है, इस साइड है, तो इसका कहीं ना कहीं सेंटर किस साइड जा रहा है, घुमावदार रास्ते का किधर कहीं जा रहा है, मतलब इन शॉर्ट एक ऐसा हो रहा है, सर्कुलर फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो सर्कुलर का यहाँ पर बीच में कहीं पर क्या आएगा, सेंटर आएगा, ठीक है। तो ये सेंटर मतलब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से इसको एक्सेलरेटेड सेंट्रीपिटल फोर्स मिलेगा और जो जिसके वजह से क्या रहेगा, वो वहाँ पर सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर पाएगा। यस बच्चों, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, सर्कुलर मोशन में, इन सर्कुलर मोशन, सर्कुलर मोशन में एक फोर्स जो है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसका नाम है सेंट्रीपिटल फोर्स। क्या नाम बच्चों, सेंट्रीपिटल फोर्स।
आप लोगों ने इसके बारे में सुना होगा। सेंट्रीपिटल फोर्स वह फोर्स होता है जिसके वजह से कोई भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर पाता है। अगर वहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट नहीं करेगा तो वह ऑब्जेक्ट वहाँ पे सर्कुलर मोशन परफॉर्म नहीं कर पाएगा, वो उस सर्कुलर मोशन से बाहर चला जाएगा। तो बाहर चला जाएगा मतलब कौन सा फोर्स आ जाएगा, वहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आ जाएगा। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होता है वो सेंट्रीपिटल फोर्स का क्या रहता है, अपोजिट रहता है, ठीक है। सेंट्रीपिटल फोर्स किसी भी सर्कल में अगर मोशन हो रहा है, ठीक है, किसी भी सर्कुलर पाथ में अगर मोशन हो रहा है तो centripetal force always directed towards the centre रहता है। और जो सेंट्रीफ्यूगल रहता है, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल को भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर देता हूँ आपके सामने। सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या रहता है बच्चों, is away from the centre act करता है, अवे फ्रॉम द सेंटर, हमेशा ध्यान देना। और सेंट्रीपिटल फोर्स क्या रहता है, towards the centre, towards the centre, yes. तो centripetal towards the centre, centrifugal force away the centre. Centripetal force के वजह से अपन क्या करते हैं, सर्कुलर पाथ में या फिर किसी घुमावदार रास्ते पे अपन गाड़ी अच्छे से ड्राइव कर सकते हैं। सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से ही बच्चों क्या होता है, हमारा अर्थ सर के चारों तरफ क्या कर रहा है, सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, मतलब अपना रिवॉल्यूशन परफॉर्म कर रहा है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं रहेगा तो वहाँ पे सर्कुलर मोशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको हमेशा क्या करना, ध्यान देना है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करता है, वहाँ पे किसी भी ऑब्जेक्ट को आ, उसके अगेंस्ट वर्क करता है। मतलब जैसे कि आ, वो आपके जो मोशन रहेगा उस मोशन से ऑब्जेक्ट को बाहर फेंक देगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आ, कितने अपन स्पीड में जाएँ जहाँ पे आपका सेंट्रीपिटल फोर्स आपके ऊपर अच्छे से एक्ट करे। अगर आपने वहाँ पे लिमिट से ज़्यादा स्पीड आपने लगा दिया तो वहाँ पे सेंट्रीपिटल एक्ट करना आपके ऊपर बंद कर देगा और वहाँ पे किसका एंट्री हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का एंट्री हो जाएगा, जो कि आपको उस मोशन से बाहर फेंक देगा, ठीक है। तो कितना सेफ स्पीड होना चाहिए, कितना मिनिमम सेफ स्पीड होना चाहिए, कितना मैक्सिमम सेफ स्पीड होना चाहिए, ये सब चीज़ें आज हमें जानना है, ठीक है, जो कि आपके सीटी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इस सब के ऊपर आपके सीटी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो प्लीज़ ध्यान से सुनिए। हाँ, तो बच्चों यहाँ पे हम कर रहे थे हमारा छोटा सा इक्वेशन था, जो कि क्या था, vehicle on horizontal circular road, ठीक है। तो इसको हम लोग अब क्या करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। तो vehicle on horizontal circular road है, ठीक है। यहाँ पे आपने जैसे मैं आपको बताया था, कोई कर्व रोड, इसमें क्या कर रहा है हमारा गाड़ी, क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है। तो मोशन करेगा तो यहाँ पे इसका वेलोसिटी v रहेगा, यहाँ पे इसका सेंट्रीपिटल फोर्स जो एक्सेलरेटेड मोशन के फॉर्म में यहाँ पर सेंटर की तरफ एक्ट करेगा, ठीक है। और इस तरह से क्या करेगा वो आगे आपका मोशन परफॉर्म करेगा। इसको और डिटेल में जानने के लिए थोड़ा नीचे आते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है।
यहाँ पे आ जाइए, यस, यहाँ पे आ जाइए। सो यहाँ पे बच्चों उसी को मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल फॉर्म में दिखाया है, वही चीज़ है जो आपके ऊपर अपने ड्राइंग में देखा है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए बच्चों, ये आपका कोई व्हीकल है, ठीक है, और व्हीकल क्या है, किसी रोड पे क्या कर रहा है, चल रहा है। तो रोड पे चल रहा है तो उसमें रोड से परपेंडिकुलर उसको क्या मिलेगा, रोड का नॉर्मल रिएक्शन मिलेगा, ठीक है। और उसके ही परपेंडिकुलर में क्या होगा, रोड पर हमारा क्या होगा, गाड़ी का जो वेट है, वजन है विद रिस्पेक्ट टू ग्रेविटी, वो क्या करेगा, एक्ट करेगा। यस, क्योंकि हमारी गाड़ी का डायरेक्शन इस साइड है तो उसका वेलोसिटी भी रहेगा, मतलब क्योंकि गाड़ी मोशन कर रहा है तो ऑफकोर्स उसमें वेलोसिटी रहेगा ही। यस, और उसमें क्या होगा बच्चों, स्टैटिक फोर्स भी रहेगा। स्टैटिक फोर्स जो रहेगा बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर फोर्स वहाँ स्टैटिक फोर्स अगर वहाँ पे एक्ट नहीं करेगा, उसको हम लोग फ्रिक्शनल फोर्स भी कहते हैं, अगर वहाँ पे एक्ट नहीं करेगा तो हमारा गाड़ी वहाँ पे मोशन नहीं कर पाएगा। Yes, friction is very important for a motion. कोई मोशन करने के लिए फ्रिक्शन का होना जरूरी है। यस, अगर मान लो कि अगर हम वॉक कर पाते हैं या हम चल पाते हैं या कोई भी गाड़ी वॉक मतलब गाड़ी मोशन करता है, हम लोग कोई भी गाड़ी को ड्राइव कर पाते हैं, is only because of friction. जिस रोड पे हम गाड़ी चलाते हैं, रोड पे क्या रहता है बच्चों, फ्रिक्शन रहता है। फ्रिक्शन अगर नहीं रहेगा तो गाड़ी क्या हो जाएगा, स्लिप हो जाएगा, ठीक है। अगर फ्रिक्शन नहीं रहेगा तो हम भी क्या हो जाएंगे, हम भी वॉक नहीं कर पाएंगे, हम भी मोशन नहीं कर पाएंगे, हम भी क्या हो जाएंगे, स्लिप हो जाएंगे। तो यहाँ पे मोशन में हमें जो हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन है, जो कि हम लोग फ्रिक्शनल फोर्स कहते हैं, उसका भी यहाँ पर होना जरूरी है। तो हमने यहाँ पर कितने चीज़ें ली है, यहाँ पे हमने नॉर्मल रिएक्शन को लिया है, यहाँ पे हमने वेलोसिटी को लिया है, यहाँ पे हमने अपना weight with respect to gravity लिया, और यहाँ पे हमने स्टैटिक फ्रिक्शन को भी क्या किया है, कंसीडर किया है। तो आ, आपको एक अच्छा और फिक्स और सेफ स्पीड, हाँ, स्पीड निकालने के लिए इन सब चीज़ों का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो हम क्या करेंगे, इन्हीं सभी इक्वेशन को इक्वेट करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जो इक्वेशन आपका जो नॉर्मल रिएक्शन बच्चों, नॉर्मल रिएक्शन क्या करता है बच्चों, आ, बैलेंस करता है एमजी को। यस, अगर एमजी बरोबर वहां पे नहीं रहेगा तो हम मोशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, वो मोशन कैसा हो जाएगा, अनबैलेंस हो जाएगा, ठीक है। तो वहां पे उसको ये क्या कर रहा है, बैलेंस कर रहा है। तो पहला इक्वेशन आपका हो जाएगा ये, ठीक है, N equal to M G. Second क्या हो जाएगा आपका, ये जो आपका स्टैटिक फ्रिक्शन है, ठीक है, जो क्या हो जाएगा आपका, कहीं ना कहीं आपके सेंट्रीपिटल फोर्स को क्या करेगा, एक्सेलरेट करेगा, ठीक है। तो आपका स्टैटिक फ्रिक्शन को आप M V square upon R ले लेंगे, अंडरस्टूड, जो कि आपको किससे कर रहा है, किसके इक्वल रहेगा, आपके सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल रहेगा। तो अपन दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, साथ में लेके इक्वेट करके अपन थर्ड इक्वेशन बनाएंगे, यस और नो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो equation two divide by equation one, अपन इस इक्वेशन को इस इक्वेशन से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है।
Now अब क्या करेंगे, बाय डिवाइडिंग हमें एफ एस अपॉन एन मिल गया from left side, and here you can say M V square R upon R, उसके बाद क्या हो जाएगा, एम जी लगा दिया, फिर एम से एम को काट दिया, राइट। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, as, uh, G is goes here, तो आपका V square upon R G हो जाएगा। तो as you can see here F S upon N is equal to V square upon R G. Yes, simple mathematics जो कि आप आपने किया भी होगा। तो ये मैं आपको क्या कर रहा हूँ, फॉर्मूला बता रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो as you can see here F S upon N equal to V square upon R G यहाँ पर आ गया है। सो नो, एज हमें और पता है, वी नो दैट, हम सबको पता है, आ, हमने इसको फ्रिक्शन में पढ़ा होगा। स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है बच्चों, F S equal to mu S into N, मतलब static friction is equal to, right, यहाँ पर जो म्यू एस क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन कहलाता है, ठीक है। और ये आपका क्या होता है, नॉर्मल रिएक्शन होता है। तो this is the formula of static friction. तो स्टैटिक फ्रिक्शन के फॉर्मूले से क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर अगर हम लोग करते हैं एफ एस, यहाँ से एन को इधर लेके आ जाते हैं, चल एन इधर आ, एन हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे आपका म्यू एस हो जाएगा, ठीक है। तो क्या आपको यहाँ पे एफ एस अपॉन एन दिख रहा है, एफ एस अपॉन एन क्या होता है बच्चों, म्यू एस होता है, जो कि क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन होता है। तो हम क्या करेंगे, एफ एस अपॉन एन को म्यू एस से क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। So here you can get mu S equal to V square upon R G, right. But हमें निकालना क्या है, स्पीड निकालना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे आर जी को यहाँ भेज देंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या बचेगा, वी स्क्वायर ओनली। तो उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, V square equal to mu S R G, got it. चूंकि वाई यहाँ पे हमारा वी स्क्वायर, यस, तो हम क्या करेंगे इसका यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे, ठीक है। तो स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जो हमारा राइट साइड का जो भी हमारा टर्म है सब किसमें आ जाएगा, रूट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो v is equal to under root mu S R G, जहाँ पे v आपका मैक्सिमम स्पीड रहेगा, म्यू आपका, आपका कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है, r क्या आपका radius, you can say distance, and where g is what, gravity. तो ये आपको ये पता होना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। आ जाइए नेक्स्ट, बैंकिंग ऑफ रोड। बच्चों अगला टॉपिक हमारा क्या है, बैंकिंग ऑफ रोड। यस, अब तक का सबसे मजेदार टॉपिक अभी आया आपका। बैंकिंग ऑफ रोड एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। Banking of road is nothing but what, banking of road means raising the outer edge of the road with respect to inner edge so that the road makes an angle with the horizontal. Sir नहीं समझा, कैसे समझेगा सर, जस्ट आपको बताता हूँ। यहाँ पर क्या करना आपको बच्चों, छोटा सा मैं आपको डेमो दूंगा। आ, आपने जैसे कि आपने अब तक देखा होगा, एक होता है horizontal road, yes horizontal road सीधा सीधा रहता है, यस नो। और एक देखा होगा ऐसे हॉरिजॉन्टल रहता है, ऐसे रहता है, लेकिन ऐसे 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 हाइट पे आ जाता है, ठीक है, मतलब आपके ऊपर स्लोप आ जाता है, ठीक है। तो आपने दो टाइप का रोड देखा होगा बच्चों, एक देखा होगा जो ऐसा सीधा चलता है एकदम प्लेन, ठीक है, और एक रोड रहता है बच्चों ऐसे सीधा रहता है, रहता है, रहता है, क्या रहता है, फिर ऐसे ही हाइट पे आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऐसा भी रोड होता है और एक ऐसा भी रोड होता है। तो ये जो रोड रहता है आपका हॉरिजॉन्टल रोड रहता है, ये आपका रोड क्या रहता है बच्चों, हॉरिजॉन्टल रोड रहता है। लेकिन ये जो आपका जो थोड़ा स्लोप ले लिया है, ये आपका क्या हो जाता है, बैंक रोड होता है। क्या होता है बच्चों, बैंक रोड। बैंक रोड मतलब होता है कि उस रोड में स्लोप आ गया है। स्लोप मतलब जैसे कि ऐसे ढलान या चढ़ान, मतलब थोड़ा सा आपको ऊपर की तरफ क्लाइंब करना पड़ेगा, ठीक है। या फिर अगर उसको हम ऐसा भी कह सकते हैं, आपने देखा होगा ये फार्मूला वन रेस वगैरह होता है, या सुनो फार्मूला वन रेस वगैरह होता है, या फिर कुछ ऐसे रेस होते हैं जहाँ पे ऐसे ऐसे चलता है, गाड़ी ऐसे चलता है, ऐसे ऐसे चलता है। मतलब आपको ऐसा नहीं चलना, आपको इस पे नहीं चलना है, आप रोड ऐसे रहेगा, रोड ऐसा हल्का सा घुमाव रहेगा, ठीक है, हल्का सा आपका यहाँ पे इंक्लाइंड रहेगा, तो आपको ऐसा चलना है, इस पे चलना है, इस पे चलना है, इस पे, ठीक है, मतलब आपको ऐसे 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 चलना है, अंडरस्टैंड और नॉट। तो आपको वो रोड जो हल्का सा इंक्लाइंड हो गया है, ठीक है, मतलब पहले प्लेन था लेकिन बाद में इंक्लाइंड हो गया है, तो इंक्लाइंड रोड जो रहता है वो रोड क्या कहलाता है बच्चों, बैंक रोड कहलाता है। क्या कहलाता है, बैंक रोड कहलाता है, अंडरस्टैंड और नॉट। तो बैंक रोड में हमेशा ध्यान देना, बैंक रोड में हल्का सा क्या आ जाता है, आ, वहां पे एंगल फॉर्म हो जाता है, उसको बोलते हैं इंक्लाइंड एंगल, ठीक है। जैसे कि हियर ऐसा रोड था लेकिन अब रोड ऐसा हो गया, तो यहाँ पे जो एंगल बन गया है वही आपका बैंकिंग ऑफ एंगल रहता है, उसको अपन क्या कहते हैं बच्चों, इंक्लाइंड एंगल कहते हैं। क्या कहते हैं, इंक्लाइंड एंगल, ठीक है, इसको हम इंक्लाइंड एंगल भी कहते हैं, ठीक है। और यहीं पर हमारा क्या होगा, गाड़ी चलेगा, यहीं पर हमारा गाड़ी चलेगा, ठीक है। तो ऐसा हमारा गाड़ी चलने वाला है, अंडरस्टैंड और नॉट। तो इसको हम क्या कहते हैं, बैंक रोड कहते हैं। क्या कहते हैं, बैंक रोड, ठीक है। इस पे चलता है गाड़ी, उसको हॉरिजॉन्टल रोड कहते हैं, लेकिन हल्का सा ऐसे आपका वो आ जाता है, मतलब ऐसा था, ठीक है, अब ऐसा आ गया, मतलब हल्का सा आपका स्लोप आ गया है, ठीक है, या हल्का सा ऐसा कर्व आ गया है, तो उस कर्व रोड पे आपको क्या करना है, गाड़ी चलाना है, तो वो सब कर्व रोड पे आपका क्या कहलाएगा, बैंक रोड कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों, बैंक रोड कहलाएगा, ठीक है। तो बैंकिंग ऑफ रोड क्या होता है, जिसमें विद रिस्पेक्ट टू हॉरिजॉन्टल, ठीक है, एक एंगल फॉर्म होता है, ठीक है, तो उस एंगल को हम क्या कहते हैं, बैंक रोड कहते हैं। यहाँ पर मैंने छोटा सा और प्यारा सा डेफिनेशन लिख दिया आप सब आपके लिए। Banking of road means raising the outer edge of the road with respect to inner edge of the road is called bank road, ठीक है। यहाँ पे आपको और डिटेल में बताता हूँ, नीचे आ जाइए। यस, यहाँ पर देख सकते हो आप लोग बैंकिंग ऑफ रोड को। ये आपका क्या है बच्चों, दिस इज व्हाट, ये आपका क्या है, ये है आपका हॉरिजॉन्टल रोड। क्या है बच्चों, हॉरिजॉन्टल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल मतलब होता है प्लेन, प्लेन रोड, ठीक है, ये होता है प्लेन रोड। और उस प्लेन रोड में अगर हल्का सा इंक्लाइन एंगल फॉर्म हो जाए, स्लोप आ जाए, और उस कर्व रोड पे आपको गाड़ी चलाना है, तो वो आपका क्या हो जाता है, आपका आ, ये आपका हो जाता है बैंक रोड। बैंक रोड मतलब होता है घुमावदार रोड, ठीक है, घुमावदार रोड मतलब घुमावदार रोड मतलब हल्का सा आपको उसे घूमना पड़ेगा, ठीक है। और उसमें कैसा रहेगा, ऐसे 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 आपको क्या करना है, आपको गाड़ी चलाना है या फिर अपने आ, किसी भी टर्म को आपको क्या करना है, मोशन कराना है, ठीक है। तो वो सब किसमें आएंगे बच्चों, बैंक रोड के अंदर आएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन है हमारा कि sir, sir most safe speed on bank road. Sir कोई ऐसा रोड है और उस पर आप गाड़ी चलाने के लिए बोल रहे हो, ठीक है, तो उस पर अपन कौन सा मतलब स्पीड चलें जिस पे अपन मतलब नीचे ना गिरे और अच्छे से हम लोग क्या करें, अपना जो भी डिस्टेंस को ट्रैवल कर सके, ठीक है। तो what should be that safe speed, वो सेफ स्पीड क्या होना चाहिए, वो क्या होता है, ठीक है। तो बच्चों वो आपको मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ठीक है, या आ जाओ। तो बच्चों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ये आपका हॉरिजॉन्टल रोड था with respect to incline angle, यहाँ पे आपका बैंक रोड बन गया है, ठीक है। It was your horizontal road and with respect to inclined angle यहाँ पे आपका क्या बन चुका है बच्चों, ये आपका बैंक रोड बन चुका है। इस बैंक रोड पे आप क्या कर रहे हो, गाड़ी क्या कर रहे हो, ड्राइव कर रहे हो। तो उस गाड़ी ड्राइव करते समय क्या-क्या चीजें होती हैं जो आपके ऊपर एक्ट करती हैं, तो पहले वो जान लो। अगर वो आपको पता चल जाएगा तो आप बड़ी आसानी से क्या कर सकते हो, मोस्ट सेफ स्पीड क्या कर सकते हो ऑन बैंक रोड आप अपना निकाल सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि आपके सामने जो पिक्चर है, इस पिक्चर में आप देख रहे होगे कि बैंक रोड पे मैं यहाँ पर कोई कार ड्राइव करवा रहा हूँ, ठीक है। ये कार मतलब अज्यूम करो कि अपना अंडा ड्राइव कर रहा है। कौन ड्राइव कर रहा है बच्चों, अपना अंडा ड्राइव कर रहा है, ठीक है। और अंडा कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है।
अपना अंडा कार ड्राइव कर रहा है, थोड़ा शरारती है लेकिन अच्छा ड्राइव करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा अंडा क्या कर रहा है, बैंक रोड पे, हमारा बैंक रोड है बच्चों, ठीक है। इस बैंक रोड पे, इस बैंक रोड पे, घुमावदार रोड पे, ठीक है, ये कोई पर्सन हमारा अंडा है जो क्या कर रहा है, गाड़ी को ड्राइव कर रहा है, ठीक है। तो इसके गाड़ी के ऊपर क्या-क्या चीजें यहाँ पर क्या हो रही है, एक्ट कर रही है, सबसे पहले वो जान लेते हैं, ठीक है। First of all we know कि इसमें क्या-क्या चीजें यहाँ पर एक्ट कर रही है, ठीक है। तो सबसे पहले इस कार का जो वेट रहेगा आपका mg, ठीक है, कार के ऊपर जो वेट रहेगा बच्चों वो क्या करेगा, एक्ट करेगा विथ रिस्पेक्ट टू ग्रेविटी, ठीक है। इस पे उसके बाद जो जब कार का जो फोर्स है जब हमारे रोड पे पड़ेगा तो रोड का फोर्स भी कार के ऊपर जाएगा, ये सुन लो, दबाव जाएगा तो किसके फॉर्म में जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन के फॉर्म में जाएगा, ठीक है। तो दूसरा चीज आपको ये पड़ेगा, ठीक है। चूंकि ऐसा घुमावदार आ रहा है तो उसका कहीं ना कहीं सेंटर आएगा जो कि सर्कुलर फॉर्म परफॉर्म करेगा, ठीक है। तो उसके वजह से आपके ऊपर एक्सेलरेटेड सेंट्रीपिटल फोर्स भी क्या करेगा, एक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके ऊपर क्या-क्या चीजें एक्ट कर रही है बच्चों, नॉर्मल रिएक्शन, आपका वजन, ठीक है, सेंट्रीपिटल फोर्स, तो ये तीन चीजें आपके ऊपर क्या करती हैं, एक्ट करती हैं, ठीक है बच्चों। तो ये सब तीनों चीजों को कैलकुलेट अरेंज करेंगे अच्छे से, और after that we can get our most safe speed on bank road. Yes बच्चों, हमें इसको वन शॉट में खत्म करना है। This is not a regular lecture, this is a revision lecture. So I am taking this session like revision, so please accordingly watch करिए and try to understand the concept, try to understand the formula. On that formula will solve the Menti quiz. Yes, तो अपन इसी फॉर्मूले के बेस पे क्या सॉल्व करेंगे बच्चों, अपन इसी फॉर्मूले के बेस पे MCQs को सॉल्व करने वाले हैं। यस, आ जाओ। तो सबसे पहले या सो we get, हमें क्या मिलेगा बच्चों, what we will get here, क्या मिल जाएगा। आ, पहला देखो, आ, ये इसको बैलेंस कर रहा है, ये सुनो, यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूं, this balancing to this, yes, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा इक्वेशन हो जाएगा n is equal to mg, yes, ठीक है, n equal to mg, yes। आगे सर, अगर ये बैलेंस नहीं, अगर बैलेंस नहीं लगेगा, मतलब जो नॉर्मल रिएक्शन है, ठीक है, अगर ये बच्चों जो नॉर्मल रिएक्शन है, अगर नॉर्मल रिएक्शन पे हमारा mg equally, आ, बिहेव नहीं करेगा तो क्या हो जाएगा, तो वहां पे आपकी गाड़ी उल्टी हो जाएगी या गिर जाएगी या स्लिप हो जाएगी। यस, वहां पे अच्छे से गाड़ी आपकी मोशन नहीं करेगी। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, you should know here the N is equal to mg। Yes, your N should be equal to mg। यहाँ पे N आपका क्या होना चाहिए, mg के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। आ जाओ, फटाफट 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 ध्यान दो, लक्ष्य ठेव बाबा। नाउ आल्सो अपन इसको अब क्या कर सकते हैं, आ, यहाँ पे मैंने कुछ तो लिखा है also N cos theta equal to M G, ठीक है, और नीचे आप देख रहे होगे, आ, N sine theta equal to M V square upon R. Yes sir, ये क्या क्वेश्चन आ गया, दिमाग में तो पड़ ही नहीं रहा है। अब मैं आपको अच्छे से पूरा क्लियर करता हूं, ठीक है। वेट, मैं आपको पहले फोटोज दिखाता हूं। आ जाओ अंड्या आ जा, ठीक है। सो, यहाँ पे ध्यान दो बेटा, कैसे इक्वेशन बना है, मैं आपको इक्वेशन को यहाँ पे सॉल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है। ट्राई टू अंडरस्टैंड हियर, फटाफट ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। फर्स्ट आपका इक्वेशन बनेगा, फर्स्ट ध्यान दो, यहाँ पे जो n है इक्वल टू mg है, ठीक है। यहाँ पे n क्या है, इक्वल टू mg है, अंडरस्टैंड और not, you can see here, ठीक है। नाउ सो फर्स्ट आपका है n इक्वल टू mg और सेकंड है आपका, सेकंड क्या है, सेकंड है आपका ये, ठीक है, accelerated centripetal force, understand not. तो सेकंड है आपका सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होगा, M V square upon R, understand और नॉट, यस। तो आपका जो नॉर्मल रिएक्शन होता है बेटा किसी भी गाड़ी के ऊपर, वो आपके mg को और सेंट्रीपिटल फोर्स को दोनों को बैलेंस करेगा। अगर वहां पे दोनों बैलेंस नहीं रहेंगे तो वहां पे आपका जो गाड़ी है अच्छे से ड्राइव नहीं हो पाएगा। यस, तो आपका जो n है यहाँ पे वो n mg को भी इक्वल रहेगा और प्लस आपका सेंट्रीपिटल जो फोर्स है उसको भी क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। यस, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए this will also equal to कितना लगेगा, n के इक्वल लगेगा, अंडरस्टैंड और नॉट, यस। तो अपन क्या कर सकते हैं, इसको ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। हाँ, अब अच्छा एक चीज आपको ध्यान देना है यहाँ पर, here you have to understand one thing, आपको चीज ध्यान देना है कि यहाँ पर जो टर्म है ये, ठीक है, जो आपका, अगर इसको मैं एक्सिस के फॉर्म में करता हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्सिस, ठीक है, तो ये आपका जो n है, ठीक है, वो क्या होगा, रिजॉल्व होगा with respect to y and with respect to x। तो y पे हमें पता है आपका यहाँ बैठेगा cos थीटा और यहाँ पे हमारा आपको पता है x axis पे बैठता है sin थीटा। तो आपका जो n है, n आपके पास रिवॉल्व आपका रिजॉल्व हो जाएगा इस एक्सिस के साथ और यही n आपका रिजॉल्व हो जाएगा इस एक्सिस के साथ, अंडरस्टैंड और नॉट। तो आप क्या कर सकते हो, वाइल फाइंडिंग द आपका सेंट्रीपिटल फोर्स निकालते समय आप इसके एन को इसके इक्वल लोगे, एंड वाइल what M G को इक्वल करते समय आप एन इसको लोगे, अंडरस्टैंड और नॉट। तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, जो एन है आपका पहला वाला, ठीक है, इसको क्या कर देना है, कॉस थीटा, ठीक है, सीधा, और जो सेकंड वाला जो एन लगेगा आपका, जो यही आपका एन इसके इक्वल रहेगा, ठीक है, तो इसको भी क्या कर दो, एन साइन थीटा कर दो, अंडरस्टैंड और नॉट। तो अगर इसको मैं ऐसा कुछ लिखता हूँ, कैसा लिखता हूँ, look at here, N sine theta equal to M V square upon R, right. Second, N cos theta is equal to M G. ऐसा मैंने क्या बच्चों क्या किया है, दो इक्वेशन लिखा है, ठीक है। अब क्या करना है, दोनों इक्वेशन को आपस में डिवाइड कर दो, डिवाइडिंग बोथ द इक्वेशन, ठीक है, दोनों को डिवाइड करो। जब आप डिवाइड करोगे तो लेफ्ट का लफड़ा लेफ्ट के साथ, N sine theta upon N cos theta, और राइट का लफड़ा राइट के साथ, लेफ्ट का लोचा लेफ्ट के साथ, राइट का लफड़ा राइट के साथ, यस। तो अपन ने इसको डिवाइड किया इसके साथ, इसको डिवाइड किया इसके साथ, राइट, जो हम बचपन से करते आ रहे हैं, ठीक है। तो आपका एन से एन को काट डाला, ठीक है, यहाँ पे एम से एम को काट डाला, तो क्या बचा डाला पब्लिक, क्या बचा बताओ, साइन थीटा उप्पू कॉस थीटा निच्चू। यहाँ पर क्या बचा बेटो, वी स्क्वायर अपॉन आर, ये जी ऊपर चला जाएगा तो आपका बचेगा आर जी, अंडरस्टैंड और नॉट, यस। अच्छा, आपको बचपन में बताया गया है sine theta upon cos theta क्या होता है बच्चों, क्या होता है बच्चों, बताओ फटाफट बताओ क्या होता है। Sine theta upon cos theta is what, tan theta, yes, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री में आपने पढ़ा होगा कि sine theta upon cos theta tan theta, right. So तो V square upon R G, got it. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, here we have to find V, तो आर जी को यहाँ भेज दो तो क्या हो जाएगा, R G tan theta equal to V square, right. So यहाँ पर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, यहाँ पर क्या कर सकते हो आप, आ, ऐसा लिख सकते हो, ऐसा मजा नहीं आ रहा तो आर जी अगर पीछे से नहीं आता तो आगे से करो, ठीक है। तो V square equal to R G tan theta, fine. यहाँ पर क्या करो, टेकिंग स्क्वायर रूट, तो क्या हो जाएगा, we equal to, ये सबके सब रूट में चले जाएंगे, यस, तो आर जी टेन थीटा।
Got it? Yes. तो आपका v कितना है बच्चों? V equal to R G tan theta. Yes, ये हमने क्या किया था, आप उसको नीचे डिराइव किया था, ठीक है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। ज़्यादा कुछ भी नहीं करना था, बहुत इजी था, इट वाज वेरी सिंपल, ठीक है, सिंपल बहुत था। क्या करना था आपको बच्चों, एक, अ, गाड़ी का, गाड़ी में आपको जो जो आपका फोर्स लग रहा है सबको फटाफट कैलकुलेट करना था। क्या क्या था आपका, नॉर्मल रिएक्शन था, आपका वेट था, एक्सेलरेटेड सर्कुलर मोशन था, ठीक है। आ, तो यहाँ पर क्या हो जाता, <clears throat> तो हमने क्या किया, जो नॉर्मल रिएक्शन था वो mg के और आपका सेंट्रीपिटल फोर्स दोनों को क्या कर रहा है, इक्वली बैलेंस कर रहा है। तो हमने जो आपका नॉर्मल रिएक्शन है उसको एक साथ, एक बार इसके साथ, ठीक है, कॉस थीटा के साथ, एक बार आपका साइन थीटा के साथ क्या कर दिया, रिजॉल्व कर दिया। आफ्टर रिजॉल्विंग दैट इसको इसके साथ बैलेंस कर दिया और इसको आपके सेंट्रीपिटल फोर्स के साथ बैलेंस कर दिया, ठीक है। After balancing that we get two equation, one this, second this, we what, we divide both of each other, दोनों को डिवाइड कर दिया, इसको इसको डिवाइड किया, n sine theta upon n cos theta, तो हमें ऐसा मिला, काटा कुटी किया थोड़ा बहुत, तो हमें क्या मिल गया, v equal to under root R G tan theta मिल गया, ठीक है। आओ आगे बढ़ते हैं फटाफट फटाफट, बस खत्म होने वाला है, ज्यादा टेंशन नहीं लेने का, फटाफट फटाफट खत्म कर देते हैं। नीचे आओ, नीचे आओ और नीचे आओ। यस, तो अभी जो हमने फिनिश किया है यहाँ पर बच्चों, ठीक है, जो हमने इक्वेशन को यहाँ फिनिश किया है v equal to R G tan theta, ठीक है, तो ऐसे ही हम आपको और बताएंगे, ऐसे हम उसी बेस पर और भी कुछ क्वेश्चन, इक्वेशन को क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पे सॉल्व नहीं किया, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ जो आपको क्या करना है, याद रखना है फॉर सीटी। सीटी में सब आपको जो फॉर्मूलेस हैं आपको याद रखना है, ठीक है। तो अगर आपको उसी बैंक ऑफ रोड में, जो आपका बैंक रोड था, बैंक रोड में मिनिमम सेफ स्पीड निकालना है, क्या निकालना है बच्चों, मिनिमम सेफ स्पीड निकालना है, ठीक है। तो मिनिमम सेफ स्पीड आपका क्या हो जाएगा, मिनिमम सेफ स्पीड होता है V mini under root R G tan theta minus mu S upon one plus mu S tan theta. ये आपको क्या करना है, याद रखना है फॉर मिनिमम सेफ स्पीड, ठीक है। और ये इक्वेशन जो आपको नीचे दिख रहा है ये मैक्सिमम सेफ स्पीड है, जो भी आप उसको भी क्या करेंगे, याद रखेंगे। V max is equal to under root R G, ठीक है, bracket tan theta plus mu S upon one minus mu S tan theta. इसको भी आपको याद रखना है, you have to also remember this. आपको ये भी क्या करना है बच्चों, याद रखना है। अगर आप याद नहीं रखेंगे तो सीटी के कुछ ऐसे आपको न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम मिल सकते हैं जो आपको डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो मेरे बच्चे डिस्टर्ब ना हो, जिसके लिए मैंने ये दोनों भी यहाँ पे लिख के रख दिया है। आपको बस क्या करना है, सिंपल सा थिंग आपको याद करना है, ज़्यादा नहीं, हार्डली दस मिनट लगेगा, ठीक है। तो ये equation for minimum safe speed, ये equation for max maximum safe speed. Yes, तो ये दोनों आपको बच्चों क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। अभी मैं दोनों आपको यहाँ पर डिराइव करूंगा तो बच्चों हमारा वन शॉट लेक्चर में ये पूरा हो नहीं पाएगा, ठीक है। तो एज I promise you कि मुझे वन शॉट लेक्चर में पूरा रोटेशनल डायनामिक्स को आपके लिए रिवाइज करके देना, ठीक है। We are doing for CT, ठीक है। तो सीटी में आपको इसको डेरिवेशन करने नहीं आएगा, सीटी में आपको बस क्या पता होना चाहिए बच्चों, you should remember the formula. If you remember the concept and the formula then and you can easily score a good marks in CT. आप फट्टे अच्छे नंबर निकाल सकते हो, ठीक है। आ जाओ अगला, लोग करे फटाफटे, yes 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 yes. अगला टॉपिक है हमारा बच्चों, क्या है topic, what is the next topic? Next topic हमारा है well of death, wall of death. आपने बचपन में देखा होगा या अभी भी देखा होगा, आपके गांव में, शहर में जब कभी भी सर्कस ल-, बनता है, वहाँ पे लोग आते हैं, जब सर्कस का आयोजन किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि एक चीज़ तो हमेशा रहता है, कॉमन है बच्चों, मैंने भी इंजॉय किया है अपने बचपन में, and still when I get some free time और मुझे पता चलता है कि हाँ सर्कस होने वाला है, तो I always try to enjoy this मौत का कुआं। ये ड्रामा देखने में बहुत मजा आता है बच्चों। उसमें क्या रहता है कि कुछ बाइकर्स रहते हैं जो ऐसा कुछ तो सिस्टम बना रहता है, ठीक है। उस सिस्टम में क्या करते हैं, बाइकर्स अपना क्या करते हैं, गाड़ी लेते हैं और गाड़ी से ढूम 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 ऐसे क्या करते हैं, उसमें पूरा चारों तरफ गाड़ी को क्या करते हैं, चलाते हैं। देखने में बच्चों बहुत डेंजर लगता है, लेकिन बहुत ईजी होता है, उसमें थोड़ा सा प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है। ये सब मैं आपको प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि आप लोग इसको ट्राई करें, ये मतलब आपको मैं बता रहा हूँ कि ये एक ट्रिक होता है और एक उसमें फॉर्मूला रहता है, उस फॉर्मूले पे वो गाड़ी क्या करती है, चलती है, ठीक है। तो वो कौन सा फॉर्मूला है जिसके ऊपर आ, वो जो आपने देखा होगा सर्कस में जो बाइकर्स रहते हैं वो इतना अच्छे से क्या करते हैं, उस मौत के कुएं में अपना गाड़ी जो बाइक रहता है उसको क्या करते हैं, राइड करते हैं। तो आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन आता होगा, सर वो जब राइड करते तो गिरते तो नहीं होंगे, मतलब गिरते भी नहीं है सर, ऐसा क्या वजह रहता है जो गिरते नहीं है, ठीक है, मतलब गिर जाना चाहिए, ठीक है, आप तो बैलेंस ही नहीं कर पाएंगे, मतलब बहुत से टाइप के अपने दिमाग में क्या आते हैं, क्वेश्चंस आते हैं। तो सभी क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व करता हूँ यहाँ पे कि मौत के कुआं का आखिर राज क्या है, कि मौत के कुआं में ऐसा क्या रहता है, what the secret कि इसमें जो रा-, राइडर्स जो राइड करते जल्दी गिरते नहीं है, वो एक ही इक्वल स्पीड में एक ही पर्टिकुलर पाथ पे क्या करते हैं, मोशन को परफॉर्म करते रहते हैं। तो आखिर वजह क्या है, मैं आपको वजह बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर बच्चों कैसा है कि ये मैंने आपके लिए बनाया है, आ, डायग्राम के लिए मौत का कुआं, ठीक है। This is मौत का कुआं, आपने देखा होगा, बहुत अच्छी मेरी पिक्चर अच्छी नहीं है, लेकिन I am trying to, uh, make you clear कि मौत का कुआं कुछ ऐसे दिखता है, ठीक है। तो इसमें क्या रहता है, इसमें कुछ बाइकर्स रहते हैं बच्चों, ठीक है। तो बाइकर्स क्या करते हैं, यहाँ पर गाड़ी का चलाते रहते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या करते हैं, जैसे बाइकर्स रहते हैं जैसे क्या करते हैं, गाड़ी चलाते रहते हैं, ठीक है, इस ऐसे डायरेक्शन में ऐसे, ठीक है, तो ऐसे ऐसे गाड़ी क्या करते रहते हैं, चलाते रहते हैं, ठीक है। तो ऐसा क्या रहता है जिसकी वजह से वो बाइकर्स नीचे नहीं गिरते हैं, एक ही स्पीड में एक ही पाथ पे क्या करते रहते हैं, ऐसे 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 क्या करते रहते हैं, वो वहाँ पे राइड करते रहते हैं। तो आखिर वजह क्या है, ठीक है, वजह यह है कि उन बाइकर्स के ऊपर क्या रहता है, आपका फ्रिक्शनल फोर्स लगा रहता है, ठीक है। क्या लगा रहता है बच्चों, फ्रिक्शनल फोर्स लगा रहता है, ठीक है, फ्रिक्शनल फोर्स लगा रहता है जो कि किसके इक्वल रहता है, एमजी के रहता है, ठीक है। और उस बाइकर्स पे क्या रहता है, आपका सेंट्रीपिटल फोर्स लगा रहता है जो कि टोटल आपके नॉर्मल रिएक्शन को क्या रहता है, इक्वल रहता है। तो ये चीज़ आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि मैं आपको आपके सामने फिगर बनाता हूँ, ठीक है, फिगर देखो ध्यान से, try to understand the figure. यहाँ पर कोई आ, अपना बंदा है, ठीक है, ये बंदा क्या करने वाला है, आपको ऐसे घूमने वाला है, मतलब गोल गोल घूमने वाला है, ठीक है। मौत के कुएं में ऐसे क्या करने वाला है, घूमने वाला है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आ, मौत के कुआं का सेंटर है, मैं कोई बंदा हूँ जैसे चारों तरफ क्या करने वाला हूँ, ऐसे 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 क्या करने वाला हूँ, घूमने वाला हूँ, ठीक है। तो वैसे ही इसका कुछ सेंटर रहेगा, ठीक है। वो सर्कुलर सेंटर के चारों तरफ जो इसका वॉल रहता है, वॉल रहता है, ठीक है, मतलब चारों तरफ क्या रहता है, वॉल रहता है सर्कुलर टाइप का। उस वॉल पे गाड़ी क्या करती रहती है, चलती रहती है, ठीक है। तो बच्चों क्या रहता है इस पे, जो जो वहाँ पर ऑब्जेक्ट रहता है जो क्या करता है, मोशन परफॉर्म करता है, तो वो मोशन परफॉर्म करते समय उसके ऊपर क्या क्या चीज़ें एक्ट करती हैं, ठीक है। तो उसके ऊपर जो सबसे पहला चीज़ एक्ट करता है बच्चों, फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करता है। क्या एक्ट करता है बच्चों, फ्रिक्शनल फोर्स। उसके ऊपर क्या एक्ट करता है, फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करता है। फ्रिक्शनल फोर्स क्यों आ, क्यों एक्ट करता है, अगर फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट नहीं करेगा तो वहां पर वो जो गाड़ी नीचे गिर जाएगा। यस yes, मतलब ये आपको पता होना चाहिए। अगर कोई रोड है, रोड पे फ्रिक्शनल फोर्स नहीं रहेगा तो रोड पे गाड़ी भी नहीं चल पाएगी। रोड पे मतलब कोई भी जगह पे जहाँ पे हम वॉक करते हैं, अगर वहाँ पे फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है, तो आप हम भी वॉक नहीं कर पाएंगे। तो कोई भी मोशन में आपको पता है वहाँ पे फ्रिक्शन का होना जरूरी है। तो फ्रिक्शनल फोर्स क्या करेगा, उसको नीचे गिरने से क्या करेगा, नीचे वो बंदा ना गिर जाए उसके लिए वो क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। क्या करेगा बच्चों, अपोज करेगा, ठीक है। तो आपका जो आ, उस बंदे के ऊपर आपका आपका यहाँ पर क्या लगेगा, फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, ठीक है। उसके बाद आ, आपका जो वेट रहेगा वो नीचे लगेगा, mg लगेगा, ठीक है। और इसमें जो फ्रिक्शनल फोर्स और mg क्या रहेंगे, आपस में इक्वली बैलेंस रहेंगे। अगर इक्वली बैलेंस नहीं रहेंगे तो वहां पर वो मोशन हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। नाउ इसके साथ साथ यहाँ पर आपका सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा, जो कि सेंटर से क्या कर रहा है, एक्ट कर रहा है, ठीक है। सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से क्या कर रहा है, चारों तरफ क्या कर रहा है, उसके गोल गोल घूम पा रहा है। यस, आपको मैंने पहले बता दिया, इससे पहले स्लाइड में अभी बताया था मैंने कुछ समय पहले कि सेंट्रीपिटल वह फोर्स होता है जिसके वजह से कोई भी बॉडी क्या करता है, सर्कुलर पाथ में क्या करता है, मोशन को परफॉर्म करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा होगा जो बाइकर्स से क्या करते हैं, सर्कुलर मोशन परफॉर्म करते हैं, तो वहां पे बच्चों क्या रहता है, वहां पे भी आपका सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट करेगा। यस, और सेंट्रीपिटल फोर्स कितना एक्ट करेगा, इक्वल टू नॉर्मल रिएक्शन, जो कि आपको यहाँ वॉल से मिलेगा, ठीक है। जो यहाँ पर क्या करेगा, नॉर्मल रिएक्शन क्या करेगा, यहाँ से भी मिलेगा, और क्या करेगा उसके अकॉर्डिंग क्या करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों मैं आपको बताता हूँ, देखो यहाँ पे here F S is what, friction, N is what, normal reaction, ठीक है। एंड आफ्टर that M G क्या होता है बच्चों, वेट होता है, ठीक है। एंड उसके बाद आपका एफ एस क्या होता है बच्चों, is equal to what, M G. जैसे कि आपको बताऊं, जो यहाँ पे एफ एस रहेगा, एक सेकेंड, हाँ, तो आपका जो एफ एस रहेगा बच्चों क्या रहेगा, एफ एस जो रहेगा वो आपके एम जी को क्या करेगा, बैलेंस करेगा, ठीक है। Now second, अभी क्या हो जाएगा, फर्स्ट इक्वेशन बन गया है, this is what first equation, इसको फर्स्ट इक्वेशन दे दो, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, जो यहाँ पे एन क्या है, act as centripetal force, N क्या कर रहा है, as a centripetal force act कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो N is equal to, N is equal to M V square by R. ये क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला, ठीक है। तो आपका एन जो है सेंट्रीपिटल फोर्स वो क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, ठीक है। और इसके बाद क्या करेंगे, but we know that F S is equal to mu S N. Yes, हमको अभी पहले बताया गया था कि जो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है वो क्या रहता है, म्यू एस एन रहता है, वहां पे म्यू एस क्या रहता है, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन रहता है, और एन क्या रहता है बच्चों, नॉर्मल रिएक्शन रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपन क्या करते हैं यहाँ पे <clears throat> आ, जो एफ एस का वैल्यू है, ठीक है, इसको अपन यहाँ पे पुट कर देते हैं, ठीक है। F S is equal to mu S N, ठीक है, इसको अपन यहाँ पुट कर देंगे। ये हमारा इक्वेशन वन है, ये हमारा इक्वेशन टू है। तो इस वैल्यू को अपन इक्वेशन वन में क्या करते हैं, पुट कर देते हैं। तो फ्रॉम इक्वेशन वन जब हमने उस वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दिया तो we get what, mu S N equal to M G. Mu S N equal to क्या हो जाएगा, एम जी हो जाएगा। आई आई गॉट दिस, ठीक है। अब क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे आप देख रहे हो एन दिख रहा होगा, here you can see N. तो एन का वैल्यू क्या होता है, N is equal to what, N equal होता है M V square by R. Yes, N का वैल्यू क्या होता है बच्चों, M V square by R, जो हमने वैल्यू क्या कर दिया, पुट कर दिया from equation two, from इक्वेशन टू, हमने फ्रॉम इक्वेशन टू मतलब सेकेंड इक्वेशन के हेल्प से क्या कर दिया, यहाँ पर ये वैल्यू को पुट कर दिया। देन वी गेट व्हाट, हमें क्या मिल गया, mu S M V square by R equal to M G. तो हमने क्या किया, एम से एम को चल निकल, ठीक है, उसको निकाल दिया। अब क्या हो जाएगा, आपको क्या बचा बच्चों, यहाँ से ये आर उधर चला जाएगा तो आर जी हो जाएगा, और यहाँ पे आपको म्यू एस जो रहेगा, ठीक है, चूंकि आपका ये ऊपर है न्यूमरेटर में तो नीचे जाके क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में हो जाएगा, ठीक है। तो आपका इक्वेशन कुछ ऐसा हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, ये आपका v को यहीं पर रखो, ठीक है, आप v को क्या करो, v को यहीं पर रखो और बाकी सभी टर्म को उस साइड भेज दो, तो आपका क्या हो जाएगा, v square equal to R G upon mu S हो जाएगा। चूंकि ये किस फॉर्म में बच्चों, ये स्क्वायर फॉर्म में है, तो टेकिंग स्क्वायर रूट ले लो। स्क्वायर रूट लेने पे आपका जो हो जाएगा, ये टर्म किसके अंदर आ जाएगा, पूरा रूट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। और ये आपका क्या हो जाएगा, मिनिमम सेफ वेलोसिटी, राइट। ये वेलोसिटी वह वेलोसिटी होता है जिस वेलोसिटी पे अगर बाइकर्स अपनी गाड़ी को राइड करेगा तो वह नीचे नहीं गिरेगा, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे पूछे जाते हैं, what is the safe and minimum speed, ठीक है, of any bikers who riding in well of death, ठीक है। वॉल ऑफ डेथ में अगर कोई बाइकर गाड़ी चलाता है तो उसका मिनिमम, आ, सेफ स्पीड क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है, तो आपका वो सेफ स्पीड का फॉर्मूला ये होता है, इसको आप याद रखोगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। चलो फटाफट फटाफट, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं, मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करूंगा, बस ख़त्म होने वाला है, कुछ इंपॉर्टेंट और लास्ट के कुछ कंसेप्ट बचे हैं, ठीक है। नाउ आ जाओ बच्चों, some basic concept of translational motion and rotational motion in details. Yes, कुछ फटाफट चीजें ध्यान देना आपको कि रोटेशनल और ट्रांसलेशनल में <clears throat> क्या-क्या चीजें होती हैं जो हमें पता है लेकिन अच्छे से नहीं पता है, ठीक है, तो उसको ध्यान देंगे आप फटाफट फटाफट, ठीक है। चलो मैं आपको बता दूं बच्चों, जो ट्रांसलेशनल मोशन होता है उसको लीनियर मोशन कहते हैं और जो रोटेशनल मोशन होता है उसको एंगुलर मोशन कहते हैं, ठीक है बच्चों। यस, अभी हमने इसका अपने, अ, डिफरेंस और रिलेशन भी निकाला था कि लीनियर और एंगुलर में क्या-क्या चीजें होती हैं, लीनियर में क्या होता है, एंगुलर में क्या होता है, लीनियर में डिस्प्लेसमेंट क्या रहता है, एंगुलर में डिस्प्लेसमेंट क्या रहता है, लीनियर में वेलोसिटी क्या रहता है, एंगुलर में वेलोसिटी क्या रहता है, मतलब ऐसी चीजें अभी हमने जस्ट नाउ देखा था, ठीक है। तो उसको और डिटेल में देखते हैं और भी कुछ चीजों को जोड़ के, ठीक है ना। तो एज वी नो that हमको पता है डिस्प्लेसमेंट जो होता है बच्चों लीनियर मोशन में क्या रहता है, एस से शो करते हैं, ठीक है, और वही डिस्प्लेसमेंट हमारा एंगुलर मोशन में क्या हो जाता है, थीटा हो जाता है, ठीक है। वेलोसिटी हमारा लीनियर मोशन में वी से रहता है, वेलोसिटी हमारा एंगुलर मोशन में ओमेगा से रहता है, ठीक है। एक्सेलरेशन हमारा लीनियर मोशन में ए से रहता है, वही एक्सेलरेशन हमारा एंगुलर में अल्फा हो जाता है, Understand और not? Yes sir, आपने ऊपर क्या लगाया है, ये एरो क्यों लगाया है? एरो में आपको यह शो कर रहा हूं कि ये जो मोशन है ये मोशन एक वेक्टर को शो कर रहे हैं, मतलब हमारा मोशन एक वेक्टर क्वांटिटी में चल रहा है। वेक्टर मतलब उसके पास मैग्नीट्यूड रहेगा और डायरेक्शन रहेगा, ठीक है। मोशन में हमेशा डायरेक्शन रहता है, ठीक है, ज्यादातर जो हमेशा क्या रहते हैं, मूव करते हैं। आगे लो आगे आ जाओ बच्चों फटाफट। क्या मास, ममा मास, आप सबने सुना होगा मास का नाम। यस, जो मास होता है बच्चों लीनियर में उसको एम से शो करते हैं, और वही मास जो होता है एंगुलर में आपका इनर्शिया कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? इनर्शिया। यस, इनर्शिया होता है। अब इनर्शिया क्या होता है अभी जस्ट कुछ समय बाद आपको बताने वाला हूं, ठीक है। Now force का जो हमारा अंकल ने फॉर्मूला दिया था न्यूटन फर्स्ट लॉ, ठीक है, Newton first law, Newton second law, Newton third law, ठीक है, ऐसे बहुत सारा उन्होंने मतलब मोशन का, फोर्स का उन्होंने क्या दिया था, फॉर्मूला दिया था, ठीक है। तो उसी फॉर्मूले में से एक फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिखा है जिसका है नाम यहाँ पे न्यूटन सेकेंड लॉ, जो कि हमें पता है क्या होता है, F is equal to M A, papa equal to mamma, father is equal to mother. नहीं, बस मजाक कर रहा हूँ, वैसा आपको नहीं याद रखना है। आपका यहाँ पर F मतलब फोर्स है, M मतलब मास है और A मतलब एक्सेलरेशन है, ठीक है। तो as, uh, F is equal to M A जो लीनियर में होता है, वही अगर हम एंगुलर में बात करें बच्चों तो हो जाता है tau is equal to I alpha, ये हो जाता है। यहाँ पे फोर्स का जगह कौन लेता है, टाउ लेता है। मास का जगह कौन लेता है, आई लेता है। ए का जगह कौन लेता है, अल्फा लेता है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान देना, ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर कि ये फॉर्मूला जो आपके सामने है न्यूटन का सेकेंड लॉ, ठीक है, ये जो न्यूटन का सेकेंड लॉ आपके सामने है वही, आ, एंगुलर में क्या हो जाता है, tau is equal to I alpha हो जाता है। बच्चों ये चीज ध्यान देना है, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते फटाफट फटाफट फटाफट। हाँ, आपने बच्चों देखा होगा वर्क, वर्क क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। यस, हमने देखा वर्क का formula is what, force into displacement. कोई भी वर्क तब तक परफॉर्म नहीं हो सकता जब तक उसमें फोर्स ना लगे, ठीक है। फोर्स लगेगा तो उसमें डिस्प्लेसमेंट होगा, और डिस्प्लेसमेंट हो गया मतलब आपका वर्क डन हो गया, ठीक है। तो फोर्स क्या हो, मतलब वर्क क्या होता है बच्चों, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो ये अगर हम इसको एंगुलर के टर्म में पढ़ते हैं, ठीक है, एंगुलर मोशन में क्या हो जाएगा, तो वर्क को हम W को W से डिनोट करेंगे, फोर्स को हम यहाँ पे टाउ से डिनोट करेंगे और डिस्प्लेसमेंट को अपन यहाँ पे थीटा से डिनोट करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बस आपका यहाँ पे फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का चेंज दिया गया, फोर्स को टाउ के साथ और डिस्प्लेसमेंट को थीटा के साथ। ये चीज़ आपको ध्यान देना, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो हाफ एम वी स्क्वायर जो होता है काइनेटिक एनर्जी, ये आपका अगर एंगुलर में पढ़ा जाए तो क्या हो जाएगा, half I omega square. M क्या हो जाएगा, इनर्शिया हो जाएगा, और वी क्या हो जाएगा, ओमेगा हो जाएगा। ये सब हमने अभी देखा था, ठीक है। नाउ आगे आगे आ जाते हैं। अगला क्या बच्चों, मोमेंटम। अगला क्या बच्चों, मोमेंटम। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P equal to M V, ठीक है। और यही मोमेंटम अगर हम बात करते हैं एंगुलर में, किसमें बात करते हैं बच्चों, एंगुलर में, तो एंगुलर में हो जाता है L equal to I omega. कैसे, जो यहाँ पर आपका लीनियर मोमेंटम होता है उसको P से डिनोट करते हैं सिंबल को, और जो एंगुलर मोमेंटम होता है उसका सिंबल L से डिनोट करते हैं एंगुलर में, ठीक है। तो एंगुलर में L से डिनोट करते हैं सिंबल मोमेंटम के, और लीनियर में अपन P से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो लीनियर मोमेंटम P था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एस L से डिनोट किया जाएगा। मास को हमने देखा था इनर्शिया होता है, और जो आपका लीनियर वेलोसिटी होता है वो आपका एंगुलर वेलोसिटी होता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर क्या किया गया, रिप्लेस किया गया, अंडरस्टैंड। ये चीजें बच्चों आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता नहीं रहेगा तो आप कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो डोंट गेट कंफ्यूजन, बस उसको याद कर लो, ठीक है। आपको यूं आ जाएगा, फटाफट आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, do it fast. Yes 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 yes, हमने अराउंड बता दूं, हमने अब तक जितना टाइम हुआ है हमारा, अब तक हमने अराउंड 80% सिलेबस को कंप्लीट कर दिया है। तो ज़्यादा अब आपको थकाऊंगा नहीं, बस 20% और बचा है जो कि बस कुछ समय में आपका फटाफट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्या बच्चों, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत बच्चों के दिमाग में आता है, सर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे रहता है, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत सिंपल होता है बच्चों। जैसे कि मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, I give a very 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 interesting example, ठीक है। वो एग्जांपल अगर आपने याद रख लिया तो बच्चों आई प्रॉमिस यू, ठीक है, मैं आपको बोल रहा हूँ, थारा भाई जोगेंद्र आपको बोल रहा है कि आपको वो कभी दिक्कत नहीं देगा, ठीक है। आपको हमेशा याद रखेगा, यू ऑलवेज रिमेंबर, आपको हमेशा याद रखेगा, ठीक है। क्या चीज है सर, वो क्या एग्जाम्पल इससे हम लोग मोमेंट ऑफ इनर्शिया को भूल नहीं सकते, ठीक है। I give a very interesting example, ठीक है। पहली बात, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है बच्चों, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है बच्चों वो मास के ऊपर डिपेंड करता है। किसके ऊपर डिपेंड करता है? मास के ऊपर। अब आप सोच रहे होंगे सर मास के ऊपर, यस मास के ऊपर और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास के ऊपर। मास बोलो और या फिर डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बेसिकली दो टर्म में, ठीक है, अपन डिफाइन कर सकते हैं अगर आपके पास मास और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास हो, ठीक है। सर क्या दोनों टर्म में मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम होता है? नहीं, लेकिन मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल जाता है, दोनों में मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम नहीं रहता है। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया थोड़ा अलग रहेगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया थोड़ा अलग रहेगा। Sir what if both have the same mass? Sir क्या अगर दोनों का मास सेम है, मान लो यहाँ पर सर इसका वेट 50 केजी है, मान लो ए बॉडी है, अपना अंडा है, ठीक है, अपने अंडा का वजन कितना बच्चों 50 किलो है, यहाँ पे उसकी कांडी है, ठीक है, उसका वजन है 50 केजी, उसका भी सेम ही है। वाह, यहाँ पे दोनों का वजन क्या है, सेम है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ का अब आपको ये चेक करना है कि अंडा और कांडी का क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहेगा। अगर बच्चों आ, उनका अगर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ है मास का, ठीक है, वो एक ही शेप और साइज में है, तो उनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहेगा। लेकिन अगर उनके बीच में मास का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, मास वही है, मास 50-50 दोनों के पास है, लेकिन मास का फैलाव हो गया है, ठीक है, या मास एक ही जगह पर है, ठीक है, तो अगर इस केस में अगर मास एक ही जगह पर है, उस अंडा का भी मास एक ही जगह पे है, कांडी का भी मास एक ही जगह पर है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहेगा। अंडा का मास एक ही जगह पे है लेकिन कांडी का मास फैल गया है, मतलब स्प्रेड हो चुका है, तो हाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया अलग रहेगा, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर एक एक्चुअल प्लेस पे देखा जाए दोनों बॉडी का, एक बॉडी ए है एक बॉडी बी है, दोनों का एक ही जगह पे है, तो वहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहेगा। लेकिन एक बॉडी ऐसा है लेकिन बॉडी फैल गया है, तो वहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या रहेगा, थोड़ा चेंज रहेगा, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया को मैं आपको याद करने का, मैंने आपको बोला था एग्जांपल बताता हूँ। मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे पहचानते हैं कि सर किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है, किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अज्यूम करो, ठीक है, लेट अस अज्यूम दैट, ठीक है, अज्यूम करो बच्चों कि यहाँ पे मैंने दो यहाँ पे कैरेक्टर्स लिए, ठीक है। एक कैरेक्टर्स हमारा है the great Khali, the great Khali, ये हमारे खली भाई हैं, ठीक है। और इनके साथ मैं लेकर आ रहा हूं इनके साथ मैं लेके आ रहा हूं रामपाल यादव को, ठीक है, ठीक है। मैंने दो कैरेक्टर्स लिए हैं, एक काफी बल्क, काफी मसल वाला, काफी ऊंचा कद का, ठीक है, और एक मैंने कैरेक्टर्स लिया है थोड़ा मीडियम, ठीक है, थोड़ा छोटा टाइप का, ठीक है। तो मैंने दो कैरेक्टर्स लिया है, एक मैंने लिया है द ग्रेट खली और एक मैंने लिया है, कोई भी ले सकते हो, सपोज मैं ही ले लूँ अपने आप को, ठीक है। तो एक मैं हूं और एक खली, ठीक है। बच्चों यहाँ पर अज्यूम करो दोनों के बीच में मैं रेस कराने जा रहा हूं। क्या कराने जा रहा हूं? रेस। आज खली और राजपाल यादव के बीच में क्या होगा बच्चों? रेस होगा। क्या होगा? रेस होगा। दोनों रेस के लिए क्या है? तैयार है। Both are ready for the race. दोनों रेस के लिए क्या है बच्चों? तैयार है, ठीक है। तो देखना यह है कि दोनों के, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट द रेस, दोनों के बीच का रेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बच्चों अज्यूम करो इनके बीच का मैंने रेस क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया, रेस स्टार्ट, रेस स्टार्ट कर दिया मैंने, रेस क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया। दोनों अपने अपने स्पीड में क्या कर रहे हैं, दोनों अपने अपने स्पीड में क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं। सपोज दोनों का जो स्पीड है बच्चों, दोनों का जो स्पीड है, ठीक है, दोनों मान लो ये भी अपना, आ, 80 के स्पीड में, 80 किलोमीटर पर आवर, ये भी 80 किलोमीटर पर आवर, दोनों एक ही स्पीड में क्या कर रहे हैं, दोनों क्या कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं, ठीक है। अपना खली भी दौड़ रहा है और अपना राजपाल यादव भी दौड़ रहा है, दोनों के दोनों दौड़ रहे हैं, ठीक है। अब अज्यूम करो दोनों दौड़ रहे हैं, अचानक से उनके बीच में, मतलब इसके भी, इसके भी पाथ में और उसके भी पाथ में, मतलब ये, ये है खली का रास्ता, ये है राजपाल यादव का रास्ता, ठीक है, ये दोनों का रास्ता है, दोनों का रोड है, ठीक है। इनके रोड पर अचानक से कोई बंदा आ जाता है, इनके रोड पे अचानक से कोई क्या आ जाता है, बंदा आ जाता है दोनों के रोड पर। तो दे आर ट्राइंग कि यार एक्सीडेंट ना हो जाए, ठीक है। मतलब कोई गाड़ी चल रही है, कोई मोशन हो रहा है, अचानक से उस रोड पर अचानक से कोई गाड़ी आ जाता है, कोई पर्सन आ जाता है, तो उस पर्सन को बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ब्रेक मारते नहीं, ब्रेक मारते ना, ब्रेक इसलिए मारते ताकि हमारा एक्सीडेंट ना हो जाए, ठीक है। तो अज्यूम करो ये दोनों के पाथ के, मतलब पाथ पे क्या हुआ, कोई कैरेक्टर आ चुका है जिसके वजह से दे आर ट्राइंग कि हमारा एक्सीडेंट ना हो, और लोग सडन क्या कर रहे हैं, ब्रेक मार रहे हैं, दोनों क्या कर रहे हैं, ब्रेक मार रहे हैं। तो मुझे यहाँ पर इस चीज बताइए, जब दोनों ने एक साथ ब्रेक मारा तो मुझे बताओ कौन अपने आप को कंट्रोल कर लेगा? तुरंत ऑन द स्पॉट जगह पे, मतलब ऑन द स्पॉट जगह पे ही अपने आप को कौन कंट्रोल कर लेगा? खली कंट्रोल कर पाएगा कि राजपाल यादव अपने आप को कंट्रोल कर पाएगा? कौन जगह पे कंट्रोल कर पाएगा? कौन कर पाएगा?
यस, बहुत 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 बढ़िया, बहुत बच्चों ने सिर्फ यहाँ पर बताया। यहाँ पर राजपाल यादव ये अपने आप को ऑन द स्पॉट कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे खली अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाएँगे। क्यों नहीं कर पाएँगे? क्योंकि खली का जो मास है बच्चों, खली का जो मास है वो क्या है, ज्यादा है, ठीक है। और वहीं पर जो अपने राजपाल यादव का मास है वो क्या है, कम है, ठीक है। तो मास ज्यादा रहेगा तो सीधा उसका असर किसके ऊपर जाएगा, वेलोसिटी के ऊपर जाएगा, और वेलोसिटी भी क्या हो जाएगा, मतलब अनकंट्रोल, मतलब काफी मोशन में रहेगा, ठीक है। तो इनका मास कम रहेगा तो वेलोसिटी पे इनका कंट्रोल क्या रहेगा, कंट्रोल बढ़िया रहेगा, ठीक है। मतलब ऑन द स्पॉट अपने वेलोसिटी को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब ये चीज ध्यान देना, जिसके पास, जिस ऑब्जेक्ट के पास मास होता है, ठीक है, मतलब ज्यादा मास होता है, तो उसका सीधा उसका उसके वेलोसिटी पर क्या करता है, इंपैक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से उसका इनर्शिया क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अगर मास कम है तो velocity on the spot control में आ जाता है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, डाउन हो जाता है। इसका मास ज़्यादा बढ़ेगा तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसका ज़्यादा बढ़ेगा, मास कम रहेगा तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम रहेगा, ठीक है। तो इस चीज़ आपको क्या करना है, ध्यान देना है। इसको आप बहुत से एग्जाम्पल से आप क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। जैसे कोई कोई रोड है, कोई हाईवे है, उस हाईवे पे बच्चों एक साइड मतलब अगल बगल, मतलब मान लो कि एक ट्रक है, एक एक्टिवा है, ट्रक और एक्टिवा में रेस हो रहा है, दोनों एक ही स्पीड से चल रहे हैं, अचानक से रोड पे कोई बंदा आ गया है, ट्रक वाला और एक्टिवा दोनों ट्राई कर रहे हैं कि बंदे से हमारा एक्सीडेंट ना हो, दोनों एक साथ क्या कर रहे हैं, ब्रेक मार रहे हैं, और ब्रेक मार के दे आर ट्राइंग कि यार मेरा एक्सीडेंट ना हो जाए, ठीक है, दोनों एक साथ ब्रेक मार, मुझे बताओ कौन अपने आप को कंट्रोल कर लेगा? वहाँ पे एक्टिवा फटाक से कंट्रोल कर लेगा, लेकिन वहाँ पर ट्रक कंट्रोल नहीं कर पाएगा। वो कंट्रोल करते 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 फिर क्या हो जाएगा, टकरा जाएगा। या सुनो, वहाँ पे, वहाँ पे अपना जो ट्रक है अपना मोमेंट को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया वहाँ पर ज़्यादा है। ज़्यादा होने की वजह क्या है, क्योंकि ट्रक क्या होता है बच्चों, ट्रक बहुत बड़ा होता है, ठीक है। ट्रक ऐसा रहता है, आपको पता है, ट्रक ऐसा रहता है, ठीक है। तो ऐसे कुछ तो आपका ट्रक रहता है बच्चों, ठीक है। तो इसमें क्या रहता है बच्चों, तो ट्रक का मास देखो और एक्टिवा का मास देखो, दोनों के मास में क्या बच्चों, दोनों के मास में क्या है, डिफरेंस है कि नहीं है, ठीक है। दोनों के मास में क्या है, डिफरेंस है। ये अपना एक्टिवा है, ठीक है, और ये अपना ट्रक है। तो ट्रक का मास क्या रहता है, ज्यादा रहता है। एक्टिवा का मास क्या रहता है, कम रहता है, ठीक है, मास कम। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसमें रहता है, कंट्रोल में रहता है। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अनकंट्रोल, ठीक है।
अंडरस्टैंड? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए आपके पास दो चीजें पता होना चाहिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया को डिफाइन करने के लिए आपके पास एक्सेस का होना बहुत जरूरी है। क्या होना जरूरी है? एक्सेस का, ठीक है। तो एक्सेस का पता होना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास एक्सेस का पता नहीं रहेगा तो आप वहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया को आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। जैसे कि मान लो, ठीक है, यहाँ पर आपका कोई ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट ए है, ठीक है, इसका कोई मास एम वन है, ठीक है। अब मुझे इसका क्या निकालना है बच्चों? मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ठीक है। तो उसका हम पहले क्या पता करेंगे? उसका एक्सिस पता करेंगे। मान लो वो बॉडी का, वो बॉडी इतना बड़ा क्या है, इतना फैला हुआ है, ठीक है। तो उस बॉडी पर हम लोग यहाँ पर उसका हम लोग क्या कर रहे हैं, उस कोई पॉइंट लिया है, उस पॉइंट पे अपन मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकलेगा? सबसे पहले हम पूरे बॉडी का क्या करेंगे, एक्सिस का पता लगाएंगे। मान लो उसका एक्सिस इधर है, ठीक है, यहाँ पर उसका एक्सेस है, ठीक है। तो इसके एक्सेस से क्या करेंगे बच्चों, यहाँ तक का आपका क्या लेंगे, डिस्टेंस लेंगे, ठीक है। तो अगर उसका एक्सेस मिल गया तो उधर से उधर तक का बॉडी के आपका क्या मिल जाएगा, डिस्टेंस मिल जाएगा। और डिस्टेंस मिल गया और उसका पूरा मास मिल गया तो आप उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास क्या है बच्चों, हमारे पास कोई बॉडी है, ठीक है, और बॉडी का मास एम वन है, इसका एक्सेस क्या है, ये पूरा एक्सेस है, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो गया आर वन, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा यहाँ पर, I is equal to M R square, ठीक है बच्चों। मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का फॉर्मूला होता है the product of mass and square of distance. क्या होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का फॉर्मूला, क्या होता है बच्चों, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का फॉर्मूला होता है the product of mass into square of its distance, ठीक है। तो यहाँ पर आपका मास एंड ये आपका डिस्टेंस, ये आपका एक्सेस हो गया, तो इस रिस्पेक्ट में आप क्या कर सकते हो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो। मान लो आपका कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, ठीक है, और ये आपका कोई एक्सेस है, तो यहाँ से यहाँ तक का आप डिस्टेंस देखोगे, आपका क्या मास है, तो आपका सेकंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या निकलेगा बच्चों, I two is equal to M two R two the whole square. ऐसे आप किसी थर्ड, अ, पॉइंट का भी निकाल सकते हो। जैसे आपका यहाँ पर कोई थर्ड पॉइंट है, यहाँ पर एम थ्री, इसका भी क्या करना है आपको, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, मास हो जाएगा, ये आपका विद रिस्पेक्ट टू एक्सेस हो जाएगा, ठीक है, और डिस्टेंस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, moment of inertia of third point object क्या हो जाएगा, M R M three R three the square. Understand और नॉट? तो इस तरह से आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो। मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए मैंने आपको फिगर आउट किया, देखो फिगर दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये कोई चरखी है गोल गोल, बचपन में आपने, आपने चलाया होगा, ऐसे आप चरखी लेते थे, ऐसे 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 करते थे कि नहीं करते थे, ऐसे ऐसे पहले करते थे, फिर उसको करके ऐसे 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 बचपन में हमने बहुत सारा ऐसा खेला होगा, ठीक है। हमने पेप्सी का जो ढक्कन रहता है उसको हमने चिपटा कर लेते थे, उसमें छेद करते थे, फिर उसमें हम लोग क्या करते थे, थ्रेड डालते थे, थ्रेड डाल के उसको ऐसे घुमाते थे, फिर इसको ऐसा ऐसा क्या करते थे, करते थे बचपन में, यस नो। तो कुछ ऐसे मैंने आप पे पिक्चर आपको शो किया है, ठीक है। इस पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि कोई आपके पास कोई बॉडी है, ठीक है, उस बॉडी में आपका क्या है, आपका ये एक्सेस है, ये क्या आपका एक्सेस है, ठीक है। जब आपके पास एक्सेस है तो आप उस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी भी पॉइंट से क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। सपोज मुझे उस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस पॉइंट से निकालना है, इस पॉइंट का नाम मान लो ए पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पर उस बॉडी का मास एम वन है, अंडरस्टैंड और नॉट। तो मुझे यहाँ से क्या करना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। जैसे कि ये पूरा बॉडी है, इस पूरे बॉडी में मुझे क्या करना है, यहाँ से क्या करना है, यहाँ से इस चरखे को क्या करना है, यहाँ से इस चरखे को क्या करना है, इसे घुमाना है, नचाना है, ठीक है। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको निकालने के लिए क्या पता होना चाहिए, उसका एक्चुअल सेंट्रल एक्सेस क्या है। तो उसका सेंट्रल एक्सेस क्या है बच्चों, ये है, ठीक है। तो सेंट्रल एक्सेस उसका क्या होना चाहिए, आपका आर डिस्टेंस पता होना चाहिए, अंडरस्टैंड और नॉट। तो ये आपका आर डिस्टेंस और इस पॉइंट ऑब्जेक्ट का आपका क्या हो जाएगा, मास हो जाएगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, इस पॉइंट पर, पॉइंट ए पर आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। क्या बनेगा आपका, जैसे कि मान लो ये आपका यहाँ पे moment of inertia I one is equal to M one, ये आपका क्या हो जाएगा आर वन। लेकिन इसका डिस्टेंस का क्या होता है बच्चों, अकॉर्डिंग टू our formula, हमारे फॉर्मूले के हिसाब से डिस्टेंस क्या होता है, स्क्वायर रहता है, अंडरस्टैंड नॉट। तो आप इस पॉइंट पे क्या कर सकते हो, ऐसा निकाल सकते हो। सपोज सर मुझे इस पॉइंट पे निकालना है, सपोज सर मान लो हमारे पास पॉइंट बी है, वी हैव पॉइंट बी, ठीक है। उस पॉइंट बी पर बच्चों हमें क्या करना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ठीक है। तो आपको क्या होना चाहिए, इस पॉइंट बी पर आपको अगेन पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि इस पॉइंट बी का मास क्या है। मान लो इस पॉइंट बी का मास क्या है, एम टू है, ठीक है। इस पॉइंट बी का आपका एक्चुअल सेंटर का जो एक्सेस है, ये हमारा क्या है, सेंट्रल एक्सेस। उस सेंट्रल एक्सेस से इसका डिस्टेंस क्या है, तो हमें पता है इसका डिस्टेंस क्या है, आर है, अंडरस्टैंड, क्योंकि ये टू है तो उसको भी टू कर दो, अंडरस्टैंड नॉट। तो सेंट्रल इसका आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर विद रिस्पेक्ट टू बी क्या हो जाएगा आपका, I two equal to M two R two the whole square. इस तरह से आप इस पॉइंट पे निकाल सकते हो, इस तरह से आप इस पॉइंट का निकाल सकते हो, इस तरह से आप इस पॉइंट का, इस तरह से इस पॉइंट का, मतलब इस तरह से आप किसी भी ऑब्जेक्ट के किसी भी पॉइंट से मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो। वो निकालने के लिए बस आपको पता होना चाहिए उसका सेंट्रल एक्सिस क्या है, ठीक है। और सेंट्रल एक्सिस से अगर आपको पता चल गया है तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना बहुत आसान होता है, अंडरस्टैंड और नॉट। आगे आ जाओ बच्चों फटाफट। रिमेंबर, याद रखें, कोई अपने पास रॉड है, वी हैव रॉड, हमारे पास बच्चों क्या है, रॉड, ठीक है। और उस रॉड का हमें क्या निकालना है, what we have to find, उस रॉड का हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। We have to find the moment of inertia of any given rod. हमारे पास कोई रॉड है और उस रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, तो कोई आपके पास रॉड है, ठीक है, तो रॉड का सबसे पहले आप उसका क्या निकालो बच्चों, उसका सेंट्रल एक्सिस निकालो, ठीक है। सेंट्रल एक्सिस पता होना चाहिए, अंडरस्टैंड और नॉट। तो आप उस हिसाब से आप किसी भी पॉइंट पे, चाहे पॉइंट, चाहे ये पॉइंट, चाहे ये पॉइंट, चाहे ये पॉइंट, चाहे ये पॉइंट, कहीं भी पॉइंट पे आप क्या कर सकते हो, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो। तो moment of inertia of a rod at the central axis, central axis पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, उसका फॉर्मूला तो I equal to M L square upon twelve. Moment of inertia of a rod at the central axis, ठीक है बच्चों, मैंने सेंट्रल एक्सिस पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल रहा हूँ, तो सेंट्रल एक्सिस पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला होता है I equal to M L square upon twelve. ये बच्चों आपको याद होना चाहिए, अंडरस्टैंड और नॉट। ये सब मैं आपको कुछ जो बताने वाला हूँ सीटी के पर्पस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको याद रखोगे तो जो भी हम आने वाले टाइम पे MCQs इससे रिलेटेड सॉल्व करने वाले, जो कि हमारा अगला सेशन होने वाला है, इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है, ठीक है। तो प्लीज़ watch this carefully, ठीक है। अगला है हमारे पास बच्चों क्या है, हमारे पास रिंग है, रिंग रिंग रिंगा, रिंग रिंग रिंगा, ठीक है। रिंग हमारे पास रिंग, जैसे कि मान लो कि हम लोग लड़के लोग होते हैं ना, अपन अपने हाथ में कड़ा पहनते हैं, ठीक है, तो कड़ा लाइक रिंग हम लोग पता था ना, ऐसा ऐसा घुमाते उसको, कड़ा हो गया तो वो भी क्या है, रिंग हो जाता, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कड़ा टाइप का हमने कोई यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाया है जो रिंग है, उसको हम क्या कहते हैं, रिंग कहते हैं, ठीक है। तो रिंग का अगर हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो क्या होगा, तो रिंग का अगर आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है with respect to its central axis, ठीक है बाबू, जो यहाँ पे मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ, ठीक है, ये सब with respect to central axis है, with respect to central axis, with respect to not any given given axis, ठीक है। सेंट्रल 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 के रिस्पेक्ट में सब पूरा स्टैंडर्ड फॉर्मूला बता रहा हूँ जो कि बहुत ही जरूरी है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे रिंग का अगर मुझे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है बच्चों, if I have to find the moment of inertia of a ring at the central axis, तो उसका फॉर्मूला बनता है I equal to M R square. क्या होता है फॉर्मूला बच्चों, I equal to M R square. क्या होता है बच्चों, I equal to M R square. क्या होता है बच्चों, I equal to M R square, ठीक है। नाउ ये चीज ध्यान देना आप लोग, अगर आपके सामने कोई डिस्क है, डिस्क समझते बच्चों, जैसे कि सर्कुलर जैसा रहता है लेकिन उसमें थोड़ा थिकनेस रहता है, मतलब ना विथ रहता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, डिस्क रहता है। जैसे पहले सीडी होता था, डीवीआर होता है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, डिस्क कहते हैं। तो डिस्क कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। तो उसमें क्या रहता है बच्चों, डिस्क में अगर उसका सेंट्रल एक्सिस के रिस्पेक्ट में अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या रहेगा बच्चों, I equal to half M R square, I equal to half M R square, I equal to half M R square. This formula you will have to remember. ये सब फॉर्मूला आपको याद रखना है। आपको याद रखना है डिस्क ऐसा दिखता है और डिस्क का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है ये होता है। ऐसे आप रिंग का देखोगे, ऐसे आप स्पेयर का देखोगे, ऐसे आप सर्कल का, सब मतलब हर एक चीज़ का जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ सबका आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे हमारे, हमें यहाँ पे सीटी के लिए इसका फॉर्मूला डिजाइन नहीं करना है, मतलब कैलकुलेट नहीं करना है कि फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ है बच्चों। यहाँ पे हमें फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला याद रहेगा बच्चों तो फटाफट आप सीटी के लिए क्या कर सकते हो, न्यूमेरिकल्स और जो भी MCQs रहेंगे अच्छे से क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो here we, we have to remember the formulas, ठीक है। यहाँ हमें बोर्ड एग्जाम नहीं देना है कि हमें वहाँ पे डेरिवेशन निकालना है, यहाँ हमें सीटी देना है बच्चों। सीटी में हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है, we have only sixty minute, sorry sixty second, ठीक है। तो 60 सेकेंड में आपको पूरा सीटी क्या करना है, जैसे कि आपका जो जो क्वेश्चंस रहता है, जैसे क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 3, क्वेश्चन 4, हर एक क्वेश्चन के लिए आपको 60 सेकंड का टाइम दिया जाएगा और 60 सेकंड के अंदर आपको क्या करना रहेगा, एक एक क्वेश्चन को फटाफट क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या, फॉर्मूला। फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, याद होना चाहिए, ठीक है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं, लवकर लवकर ये बाबा। अगला क्या बच्चों, हॉलो स्फीयर। अगला क्या हमारा, हॉलो स्फीयर। हॉलो स्फीयर मतलब जैसे कि कोई स्फीयर है जो कि आप पूरी तरह से हॉलो है, ठीक है। तो उसका अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें निकालना है तो वो कैसा निकलेगा, हाँ क्या होता है, I equal to two by three M R square. ये फॉर्मूला बच्चों आपको क्या करना है, याद रखना है। अगर हमारा स्फीयर कैसा है, हॉलो है, if our sphere is hollow and we have to find the moment of inertia, then you have to remember this formula. ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, यस, ठीक है। आगे बढ़ते बच्चों फटाफट। आ, सो बच्चों अगला हमारा है पैरेलल एक्सिस थ्योरम, जो कि just after perpendicular axis theorem हमने देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम में आपने क्या देखा कि कोई आपके पास प्लेन लेमिनार बॉडी रहेगा और उस बॉडी को आपको बैलेंस करना है उसका सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, तो आप उसका अलग-अलग एक्सिस ना सर्च करके कोई आप उसका एक स्पेसिफिक सेंट्रल एक्सिस सर्च करो जिससे वो पूरा बॉडी क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। तो वहाँ पे हमने I Z axis को क्या किया था, हमने सर्च किया था और वो टोटल इक्वल था with respect to I X plus I Y के वैल्यू के, ठीक है। तो अभी हम अगला देखने जा रहे हैं parallel axis theorem. Parallel axis theorem क्या होता है, ठीक है।
Parallel axis theorem में बच्चों आपको क्या करना है कि आपको कोई भी शेप का बॉडी ले सकते हो, you can take any shape of body, ठीक है। मतलब वहां पे ऐसा कुछ नहीं है बच्चों कि आपका जो बॉडी है वो लाइक, जैसे कि सर्कुलर होना चाहिए या लाइक कोई स्पेसिफिक इलेक्ट्रिकल होना चाहिए, ऐसा कोई वहाँ पे शेप का कोई मैटर नहीं है, शेप साइज डजेंट मैटर, ठीक है। तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम में हमने जब देखा था तो वहाँ पे आपका एक स्पेसिफिक ये था कि वहाँ पर बॉडी आपका प्लेन होना चाहिए, लेकिन while doing this parallel axis theorem, parallel axis theorem करते समय हमें ये कुछ भी मैंडेटरी नहीं है कि यहाँ पर आपका जो बॉडी है उसका कोई एक स्पेसिफिक शेप होना चाहिए, ठीक है। Here the shape is not important. तो मैंने किसी भी शेप का दिख रहा है बॉडी यहाँ पर मैं डिजाइन कर दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर करना क्या है, <clears throat> वी ऑल नो दैट जो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, ठीक है, वो हमेशा सबसे स्टैंडर्ड किस पे रहता है, सेंट्रल एक्सिस पे रहता है। तो हमने ऐसा कोई बॉडी लिया है, ठीक है, उस बॉडी पर हमने, उस बॉडी का हमने सेंट्रल पॉइंट ढूंढा, सेंट्रल पॉइंट इसका ये है, ठीक है। तो सेंट्रल पॉइंट पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, हमने यहाँ पर बता दिया। लेकिन हमें मान लो कि उसके सेंटर पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं निकालना है, ठीक है, हमें कहाँ पे निकालना है बच्चों, उसके ही पैरेलल में कुछ दूरी पर, सपोज उसके ही पैरेलल में कुछ दूरी पर यहाँ पर हमें क्या करना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकलेगा, तो उसके लिए क्या करना बच्चों, यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए, ठीक है, ये आपका क्या रहेगा, सेंट्रल पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा, लेकिन आपको उस पॉइंट ऑब्जेक्ट का किसी साइड में आपको निकालना है, कॉर्नर पे निकालना है, सपोज टेंजेंट पे निकालना है, टेंजेंटियल एक्सिस पे निकालना है, एकदम साइड पे निकालना है, ठीक है। इसे मान लो ये आपका कोई बॉडी है, उस बॉडी पे आपका सेंट्रल ये है, लेकिन आपको यहाँ पर क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ पर निकालना है। तो एक आपका कैसे रहेगा, सेंट्रल का रहेगा, आई सी रहेगा, एक आपको यहाँ पे निकालना है, तो क्या हो जाएगा, ये आई ओ हो जाएगा, मतलब ऑब्जेक्ट के किसी साइड पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कहीं निकालना है, तो ऐसा कुछ यहाँ पे चल रहा है बच्चों। तो इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, इसके बीच का डिस्टेंस पता होना चाहिए, जो कि मैंने यहाँ पर शो किया है किसके साथ, एच के साथ, ठीक है। और आपका टोटल मास पता होना चाहिए। जब ये आपको पता रहेगा तो आप इजीली क्या कर सकते हो, पैरेलल एक्सिस थ्योरम को कैलकुलेट कर सकते हो और उसको डिराइव कर सकते हो, ठीक है बच्चों। तो आपने यहाँ पर क्या किया है, जो यहाँ पर ये जो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा, ठीक है, the moment of inertia of any object about any given axis, ठीक है, वो क्या होगा, इक्वल होगा the moment of inertia of the body at the central point, ठीक है, plus the whole mass of the body and the square of its distance. Understand और नॉट? जो कि इस तरह से हम क्या करेंगे, उसका फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर क्या करना है आपको, again I repeat, moment of inertia in parallel axis theorem. Parallel axis theorem में मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आपको निकालना है तो उसके लिए आपको पहले सेंट्रल मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता होना चाहिए, फिर आपको किसी साइड में आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए आपको क्या करना है, पिंच करना है, ठीक है, उसका आपका डिस्टेंस पता होना चाहिए, अंडरस्टैंड। तो आपका जो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया जब कैलकुलेट होगा तो इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा वो इक्वल रहेगा, ठीक है, किसके, जो आपका सेंट्रल मोमेंट ऑफ इनर्शिया है प्लस टोटल मास के और उसके बीच का जो डिस्टेंस है उसके हाइट के स्क्वायर के। तो ये फॉर्मूला आपका क्या बनेगा, फॉर्म होगा, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बच्चों आपको क्या करना है, याद रखना है for finding what parallel axis theorem. Parallel axis theorem मतलब इससे कि आपने वो क्या करना है, कोई अनसेफ बॉडी है, आपने को कोई ऐसा पॉइंट ढूंढना है जिसपे आपको क्या करना है, बॉडी को पूरा रोटेट करना है, ठीक है, और उस रोटेशन पे क्या करे, बॉडी बैलेंस रहे और पूरा अच्छे से क्या करे, रोटेट करे, ठीक है। जो अपने सेंट्रल पे करता था वही एक्चुअली इस पे भी करना चाहिए। तो उसके लिए क्या होना चाहिए, हमें ऐसा कोई पॉइंट ढूंढना रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, पैरेलल एक्सिस थ्योरम, जो कि पूरा सेंटर के पैरेलल रहता है, ठीक है। तो उसके लिए आपके पास आ, ये पूरा फॉर्मूला होना चाहिए। फॉर्मूला रहेगा तो आप अच्छे से आप पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो कोई भी वैल्यूज को, चाहे आपको हाइट निकालना है मतलब डिस्टेंस निकालना है, चाहे आपको मास निकालना है, चाहे आप moment of inertia at the central point निकालना है, ठीक है। आप कोई भी टर्म को इजीली क्या कर सकते हो बच्चों, कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। आगे अगला टॉपिक है बच्चों यहाँ पर angular momentum, angular momentum sorry, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है बच्चों, एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है L is equal to R into P, ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला सर अभी तो हमने एंगुलर मोमेंटम देखा था, कुछ और था, लाइक कुछ तो था सर, सर वो कुछ ऐसा था L is equal to I omega था सर, यस, ठीक है, एंगुलर मोमेंटम था। लेकिन ये भी एक फॉर्मूला होता है, ये किसके रिस्पेक्ट में रहता है, जब वो पूरी तरह से सर्कुलर पाथ में क्या रहता है, मोशन कंटिन्यू रहता है, ठीक है। तो आपका ये भी एक फॉर्मूला है जो आपको क्या करना है, याद रखना है, अंडरस्टैंड। तो आपके एग्जाम में आएगा तो आपको डाटा देखना है, डाटा के हिसाब से अगर डाटा में आपके पास कैसा है डाटा, डाटा में अगर आपके पास आपका एंगुलर दिया गया, एंगुलर वेलोसिटी का जिक्र किया गया है, तो आप इसी फॉर्मूला के थ्रू एंगुलर मोमेंटम निकालोगे, ठीक है। अगर वहाँ पे लीनियर के टर्म में अगर दिया गया है वेलोसिटी तो आप इस फॉर्मूले में आ जाओगे जो कि यहाँ पे मैंने बताया, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ ध्यान नहीं देना है, बस इस तरह से आप इसका जो डिफरेंस है उसका पता लगा सकते हो, ठीक है। आ जाओ इसको देखते कैसे फॉर्म हुआ। तो एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है, what is the formula of angular momentum? तो इसका फॉर्मूला होता है, क्या होता है बताओ फटाफट फटाफट। तो इसका फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है, तो इसको आप लिख सकते हैं also L is equal to R P. P मतलब क्या होता है मोमेंटम, पी मतलब होता है मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला होता है M V, mass into velocity, जो कि मैंने यहाँ पर पुट कर दिया है, ठीक है। आप क्या करेंगे, आप आ, जो हमारे पास वेक्टर के फॉर्म में, जैसे कि वेक्टर आपका डिस्टेंस और आपका क्या है बच्चा यहाँ पर आपका वेलोसिटी, इसको साथ में कर सकते हो, तो आपका अगला स्टेप ये हो जाएगा, ठीक है। आल्सो अगर इसमें आपको क्या करना है, विद रिस्पेक्ट टू एंगल बताना है, क्या बताना बच्चों, विद रिस्पेक्ट टू एंगल। तो आपका जो फॉर्मूला आया था यहाँ पे, कौन सा फॉर्मूला, ये फॉर्मूला जो आया था एम वी आर, उस वहां पे आप एंगल साइन लगा दोगे, साइन थीटा, ठीक है। तो ये आपके किसके लिए हो जाएगा, एंगुलर पाथ, मतलब जैसे कि वहां पे एंगल को आप क्या कर रहे हो, शो कर रहे हो। अगर वहां पे एंगल बताया गया है तो आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हो, L is equal to M V R sine theta, understand और not. मोस्ट ऑफली जो साइन थीटा का वैल्यू जो होता है वहां पर आ, क्या हो जाता है, वन हो जाता है, क्योंकि थीटा क्या रहता है, नाइन्टी रहता है, और साइन नाइन्टी क्या रहता है, साइन नाइन्टी क्या रहता है बच्चों, वन रहता है, ठीक है। तो आपका हमेशा साइन थीटा का वैल्यू क्या रहता है, वन रहता है, अंडरस्टैंड और नॉट, यस। अगला टॉपिक है बच्चों हमारा, what is the next topic, torque. Torque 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 torque, इसको टॉर्क भी पढ़ते हैं और उसको टाउ भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको पढ़ना है पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। टॉर्क होता क्या है, हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन दिमाग में कब से आ रहा है कि टॉर्क होता क्या है सर। बच्चों बोर तो नहीं हो रहे हो? I hope you are paying your full attention. ज्यादा नहीं, बस कुछ पाँच या सिक्स परसेंट बोल सकता हूँ, फाइव टू सिक्स परसेंट आपका टॉपिक बचा, उसके बाद आपका टॉपिक पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो बस वेट एंड वॉच, बस फॉर फ्यू मिनट्स, ठीक है। तो टॉर्क की बात कर रहे हैं, we are talking about torque, torque की बात कर रहे हैं। टॉर्क होता क्या है? Cause of rotation motion due to applied force, the cause of rotation motion due to applied force, मतलब अगर कोई बॉडी रोटेशन मोशन कर रहा है और वो फोर्स की रिस्पेक्ट में कर रहा है, मतलब फोर्स किसी बॉडी पे एक्ट किया और उस फोर्स की वजह से वो बॉडी क्या कर रहा है, रोटेशन कर रहा है, तो वहां पे जो रोटेशन होगा वहां पे क्या आ जाएगा, टॉर्क आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टॉर्क। टॉर्क टाइप का फोर्स होता है जो फोर्स की वजह से फॉर्म होता है, अंडरस्टैंड और नॉट, ठीक है।
और वो हमेशा किसमें रहता है, रोटेशन मोशन में रहता है, जैसे कि पंखे में रहता है, ठीक है, या कोई भी ऑब्जेक्ट जो क्या कर रोटेट हो रहा है, घूम रहा है पूरा, ठीक है, तो क्या कहलाता है, वहां पर आपका टॉर्क प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो टॉर्क के बारे में यहाँ पर फॉर्मूला देखेंगे, टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, the perpendicular distance between the two forces, ठीक है, मतलब R into any one balance force, आप कोई एक फोर्स ले लोगे तो टॉर्क क्या होता है, आर इंटू एफ। तो इसको हम लोग क्या ले सकते हैं, also tau is equal to R F sine theta. ये आपको साइन थीटा कब लेना है बच्चों, जब वहां पे कोई एंगल प्रोड्यूस होगा तो, ठीक है। तो यहाँ पे साइन थीटा आ जाएगा, और साइन थीटा आप वहाँ पे लो, बाद में अगर वहाँ पे एंगल 90 हो जाएगा तो वहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, वहाँ पर वैल्यू 1 हो जाएगा, जो आपको घूम फिर के फिर से आपका क्या हो जाएगा, tau is equal to R F हो जाएगा। अंडरस्टैंड और नॉट? अगर एंगल बोला है लेकिन एंगल स्पेसिफिक स्पेसिफाई नहीं किया गया, मतलब एंगल को वहां पर नहीं बताया गया है, मतलब एंगल बोला है लेकिन कितना एंगल है ये नहीं बताया गया है, तो आप अज्यूम करोगे angle is 90 degree and where you can take sine 90 is 1 and then you can again get tau is equal to R F, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। बच्चों कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, कैसे निकाला जाए, जैसे कि यहाँ पर लिखा है if, uh, tau x external is zero then the change in, uh, angular momentum with respect to time is also zero. Yes, मैं बताता हूँ। जैसे कि मान लो कोई बॉडी है, क्या है बच्चों, कोई बॉडी है, ठीक है, जैसे मेरा बॉडी है, ठीक है, सपोज माय बॉडी, आ, मुझे अपने बॉडी को क्या करना है, मोशन देना है, ठीक है, तो मेरा बॉडी मोशन कब तक नहीं करेगा, जब तक मैं अपने बॉडी को फोर्स नहीं दूंगा, ठीक है, जब मैं फोर्स नहीं दूंगा तो मेरा बॉडी मोशन करेगा ही नहीं, ठीक है। तो वैसे ही अगर मैं आपको लाइव एग्जांपल दूं, सपोज जैसे कि कोई, अ, ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जो क्या कर रहा है, रोटेशन मोशन प्रोड्यूस करता है, ठीक है, आप कहीं मान लो कि वहां गए हो, कहाँ पर गए हो आप, किसी गार्डन में गए हो, ठीक है, तो गार्डन में आप जाते हो बच्चों, तो गार्डन में आप झूला देखते हो, बच्चों वाला झूला, कैसा वाला, ऐसा कुछ रहता है ना झूला, ऐसे आपका क्या रहता है, आपका एक्सेस रहता है, इस एक्सेस पे ऐसे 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 ऐसे, यहाँ बैठने वाला रहता है, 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 ऐसा आपका क्या रहता है बच्चों, व्हाट इज दैट, यहाँ पे आपका <clears throat> एक्सेस रहता है, ठीक है। तो एक्सेस पे ऐसे ऐसे आपका क्या रहता है, बैठने वाला सिस्टम रहता है, यहाँ पर बच्चा बैठता है, ठीक है, यहाँ बच्चा बैठता है, यहाँ बच्चा बैठता है, यहाँ बच्चा बैठता है, ठीक है। तो जो झूला वाला रहता है क्या करता है, उसको ऐसे क्या करता है, फोर्स देता है, ऐसे घुमाता है, ठीक है, ऐसे घुमाता है। जो घुमाता है तो क्या करता है, ऐसे ऐसे घूमता है कि नहीं घूमता है वो, ऐसे गोल गोल घूमता है कि नहीं घूमता है बच्चों, ठीक है, ये आप ऐसा वाला मत सोचो, this is not like that, ऐसा नहीं है, वर्टिकल नहीं है बच्चों, ये मैं किस झूले की बात कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल झूले की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप हॉरिजॉन्टल झूले को क्या करते हो, जो झूले वाला रहता है क्या करता है, इसे फोर्स देता है कि नहीं देता है, यस। तो फोर्स देता है तो क्या करता है, वो रोटेशन स्टार्ट करता है, और रोटेशन स्टार्ट करे तो क्या आएगा, उसके पास टॉर्क आ जाएगा, यस और नो, यस। तो अज्यूम करो वहाँ पर झूला है, झूले पे बच्चे बैठे हैं, ठीक है, लेकिन झूला वाला झूला झूला ही नहीं रहा है, मतलब उसको फोर्स दे ही नहीं रहा है, एक्सटर्नल फोर्स दे ही नहीं रहा है, ठीक है। जब एक्सटर्नल फोर्स देगा नहीं तो रोटेशन होगा नहीं, और रोटेशन होगा नहीं तो टॉर्क जीरो रहेगा, यस और नो। तो if external force is what absent, वहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स नहीं दिया गया है तो वहाँ पर रोटेशन नहीं हो रहा, रोटेशन नहीं हो रहा है तो वहाँ पे टाउ क्या रहेगा, जीरो रहेगा। अब जब वहाँ पे टाउ जीरो हो गया बच्चों तो वहाँ पे एंगुलर मोमेंटम होगा ही नहीं, मतलब उसका एंगुलर कोई भी मोशन होगा ही नहीं है, तो उसका क्या हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो पहले और बाद का जो इनिशियल और फाइनल मोमेंटम रहेगा, ठीक है, जब मैंने नहीं दिया था उसमें चेंज भी नहीं हुआ, ये इनिशियल था ये फाइनल, जब मैंने दिया नहीं तो मैंने पाया नहीं, ठीक है, जब मैंने उस पर फोर्स दिया नहीं तो उसमें मैंने मोशन पाया नहीं, this is initial this is final, तो दोनों क्या रहेंगे, सेम रहेंगे, क्योंकि दोनों में कोई चेंज होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये इनिशियल मोमेंटम और फाइनल जो आपका एंगुलर मोमेंटम रहेगा क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। तो उसमें होगा क्या, L is equal to I omega और L is equal to I omega, मतलब इनिशियल इसलिए क्या करो वन वन से कर दो, और ये फाइनल है तो टू टू से कर दो, अंडरस्टैंड और नॉट। तो दोनों क्या रहेंगे बच्चों, इक्वल रहेंगे, क्योंकि हमें पता है एल इक्वल टू क्या होता है, आई ओमेगा होता है, अंडरस्टैंड और नॉट, यस, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए इसके वजह से ये कैसे फॉर्मूला आया, क्योंकि दोनों टर्म क्या रहते हैं, अनचेंज रहते हैं, और अनचेंज रहेंगे तो दोनों इक्वली रहेंगे, इक्वली रहेंगे तो दोनों क्या रहेंगे, I one omega one equal to I two omega two रहेगा, यस। चलो now I think this is the second last topic of this chapter. बस कुछ ही मिनट में आपका ये सेशन ओवर होने वाला है, जस्ट कुछ सेकंड में, ठीक है, कुछ टाइम में आपका सेशन हम खत्म कर देंगे, ठीक है। आ जाओ, रेडियस ऑफ गायरेशन बच्चों, रेडियस ऑफ गायरेशन, ठीक है, रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ गायरेशन मतलब जैसे कि आपको बता दूँ, आपको पता है कोई आपका डिस्क है, मतलब कोई भी समझ लो कि प्लेन लेमिनार बॉडी है, ठीक है, और उसका हमें पता है क्या इसका सेंट्रल एक्सिस है, ठीक है। तो इसका तो मुझे पता चल जाएगा, क्या पता चल जाएगा कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, हाफ एम आर स्क्वायर होता है, ये तो सबको पता है, यस और नो, यस। तो अगर मुझे कहीं इस पॉइंट पर कोई मुझे एक स्पेसिफिक किसी एक पॉइंट का अगर मुझे क्या निकालना है, वहां पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो क्या हो जाएगा, तो अगर मुझे पूरे का निकालना होता तो क्या हो जाता, पूरे का निकालना होता तो यहाँ पे आर पूरा बैठ जाता, ठीक है, ये पूरा बॉडी का मास हो जाता, तो इस तरह से हमारा ये फॉर्मूला बन जाता, अंडरस्टैंड और नॉट। लेकिन ये पूरे बॉडी पर किसी एक पॉइंट का और उस पॉइंट का ही स्पेसिफिकली उसी पॉइंट का, सिर्फ उसी पॉइंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ठीक है। तो मान लो इस पॉइंट का निकालना है तो इसका आपका एक अलग से रेडियस बनेगा, उस रेडियस को अज्यूम करो क्या हो जाएगा, हमने डिनोट कर दिया के से, अंडरस्टैंड और नॉट, ठीक है, वो के हो जाएगा, अंडरस्टैंड। तो के और पूरा बॉडी का मास मतलब के एम हो जाएगा, अंडरस्टैंड। तो जो यहाँ पर आ, यहाँ पे एम आर स्क्वायर हुआ करता था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, के एम स्क्वायर हो जाएगा, अंडरस्टैंड और नॉट, ठीक है। तो अब यहाँ पर होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर ये हो जाएगा कि जो एक स्पेसिफिक बॉडी का, एक स्पेसिफिक यहाँ पर जो पॉइंट हमने लिया था यहाँ पर, तो इस पॉइंट का अगर विद रिस्पेक्ट टू यहाँ पर रेडियस हमने के लिया, हमने यहाँ पर आर नहीं ले सकते क्योंकि आर क्या होता है, पूरा होता है, या फिर आर हमने ऑलरेडी ले चुके हैं पूरे सिस्टम के लिए, तो उसको आर हम आर को फिर से दोबारा नहीं ले सकते, ठीक है। तो हमने आर को पहले से ले चुका है, तो हमने क्या कर रहे हैं, सेकंड किसी एक पॉइंट का ढूंढ रहे हैं, यहाँ किसी पॉइंट का हम लोग क्या कर रहे हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया सर्च कर रहे हैं। तो इसका हम विद रिस्पेक्ट टू सेंटर क्या हो जाएगा, यहाँ से इसका हम लोग रेडियस निकालेंगे, मान लो क्या है, के है, और पूरे बॉडी का क्या हो जाएगा, मास हो जाएगा। तो इसका स्पेसिफिक एक, एक पॉइंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा बच्चों, एम के स्क्वायर होगा, जो कि किसके इक्वल रहेगा, जो इक्वल रहेगा total half M R square के। Yes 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 sir confuse हो कैसे सर, मैं आपको बताता हूं। जैसे कि हमारा अर्थ है, जैसे कि हमारा अर्थ है, अर्थ हमारा क्या हो रहा है बच्चों, रोटेट हो रहा है, यस और नो। तो जो अर्थ का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है रोटेशन का, ठीक है, जो रोटेशन का अर्थ का खुद का, ठीक है, वहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, वही स्पीड वही मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारा भी रहेगा कि नहीं रहेगा, रहेगा कि नहीं रहेगा, वही हमारा भी रहेगा। यस बाबू, क्योंकि हम अर्थ के इनसाइड है, ये सुनो, हम अर्थ के अंदर है कि नहीं है। तो अर्थ जितना तेजी से घूम रहा है उतने ही तेजी से अर्थ पे प्रेजेंट हर एक ऑब्जेक्ट, हर एक चीज क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये सुनो। तो जो अर्थ का खुद का रोटेशन का स्पीड रहेगा वही इस अजय सर का भी रहेगा, वही आपका भी रहेगा, वही सबका रहेगा, यस और नो, यस। तो वहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूरे सिस्टम का या किसी एक पॉइंट का अगर हम निकालते हैं तो उसका कैसा रहता है, उसका वैल्यू जो रहता है सेम रहता है, ठीक है। तो हमने क्या किया, वैल्यू को सेम कर दिया, मतलब ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी एक पॉइंट का रहेगा वो इसके पूरे सिस्टम के क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बच्चों, ये एम सी एम को काट डाला, तो यहाँ पर क्या बचेगा बच्चों, K square equal to half R square, understand. तो अगर हम लोग क्या करते हैं बच्चों, आर स्क्वायर, अगर हम क्या करते हैं बच्चों, अच्छा के का हम लोग क्या करते हैं, के का अगर हम करते हैं स्क्वायर रूट लेते हैं तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा R square by two. Understand और नॉट? यस। इसको अगर आप लोग और सिंप्लीफाई कर सकते हो तो के इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, इट विल व्हाट, यहाँ पे ये स्क्वायर ये हट जाएगा आपका, आर अपॉन रूट टू हो जाएगा। यस और नो, क्योंकि ये आर स्क्वायर में है और रूट लगाया तो कट जाएगा, तो आर का रूट हट जाएगा, सिर्फ ये रूट टू रहेगा। अंडरस्टैंड? तो ये आपका फॉर्मूला बनेगा किसके लिए, रेडियस ऑफ गायरेशन का फॉर्मूला बनेगा। अंडरस्टैंड और नॉट? यस। तो रेडियस ऑफ गायरेशन के लिए फॉर्मूला आपको याद रखना जरूरी है। अंडरस्टैंड? अगर कोई कैसा है, ऐसा बॉडी है, ठीक है। आगे I think this is the last topic. Yes fine. तो चेहरे पे सबके स्माइल आ जाना चाहिए, ठीक है। फाइनली वी रीच्ड और हमने फिनिश कर रहे हैं। क्या है हमारा टॉपिक का नाम? What is our last topic name? Conical pendulum. बच्चों इसको मुझे और पहले बताना चाहिए था, ठीक है, लेकिन मैंने स्लाइड में आपको थोड़ा लास्ट में इसको रखा है, कोई गल नहीं, पढ़ना तो सब कुछ है, ठीक है। तो हमने इस टॉपिक का क्या नाम रखा है, कोनिकल पेंडुलम। कोनिकल पेंडुलम आप सब इससे क्या हो, परिचित हो, सब इसको जानते हो, यस और नो, सबने पढ़ा होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कोनिकल पेंडुलम क्या होता है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा डायग्राम के थ्रू बताता हूँ। यस, डायग्राम में देखो बच्चों, कोनिकल पेंडुलम क्या होता है, कोनिकल पेंडुलम क्या होता है बच्चों, डायग्राम में देखो, देखो यहाँ पे मान लो <clears throat> ये कोई आपका क्या है, सीलिंग है, ठीक है। This is what a kind of ceiling. इस सीलिंग से अटैच मैंने क्या रखा है, कोई यहाँ पर मैंने बॉब को रखा है, ठीक है। इस बॉब को मैंने यहाँ पर लेकर आया, ठीक है, और उसको क्या किया, उसको बॉब को ऐसे लेकर आया, उसको मैं ऐसे क्या कर दिया, छोड़ दिया, ठीक है। अब उसको ऐसे छोड़ा, क्या कर रहा है, वो सर्कुलर पार्ट डिराइव कर रहा है। तो वहाँ पे सर्कुलर पार्ट डिराइव करेगा तो वो कोन लाइक स्ट्रक्चर डिराइव करेगा, और कोन लाइक स्ट्रक्चर डिराइव करेगा तो क्या हो जाएगा, कोनिकल फॉर्म हो जाएगा। और क्योंकि ये पेंडुलम फॉर्म कर रहा है इसलिए क्या कहलाएगा, कोनिकल पेंडुलम कहलाएगा, ठीक है। तो फिर से मैं आपको बताता हूँ, <clears throat> जैसे कि मान लो आ, ये आपका क्या बच्चों, ये आपका क्या है, कोई पेंडुलम है, ठीक है। यहाँ पे बॉब लाइक स्ट्रक्चर रहता है, ऐसा आपका क्या रहता है, ऐसा, ध्यान दो यहाँ पे, इसको कहते हैं बॉब। क्या कहते हैं बच्चों, दिस इज कॉल्ड बॉब। इसको क्या कहते हैं, बॉब कहते हैं, ठीक है। और हमने क्या किया, बॉब को ऐसे बॉब है, इस बॉब को हम क्या कर रहे हैं बच्चों, ऐसे यहाँ पर लेकर आए, ठीक है, और ला के उसको ऐसे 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 क्या कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। आप लोगों ने मेला में गए होगे, या सुनो, आप सब मेले में गए होगे, मेले में आपने देखा होगा कि ऐसा कुछ तो रहता है, ठीक है। मेले में क्या रहता है, ऐसे आप कोई झूला झूलते हो, ऐसे झूला रहता है बहुत सारा, ये सुनो, ऐसे बहुत सारे झूले रहते हैं, ठीक है। और जो झूले क्या करते हैं, ऐसे ऐसे क्या करते हैं, ऐसे क्या करते हैं बच्चों, ऐसे ऐसे क्या करते हैं, घूमते रहते हैं, ठीक है। आप सबने झूले का आप लोगों ने मजा लिया होगा, यस और नो, सबने झूले को देखा होगा, आपने इसको मेले में देखा होगा। मेले में कैसा रहता है, यहाँ पर कोई पर्सन बैठा रहता है, यहाँ पर कोई पर्सन बैठा रहता है, यहाँ पर कोई बैठा रहता है, यहाँ पर, और सब चिल्लाते हैं लाइक that, ये सुनो। तो सबको यहाँ पर ऐसा आपने इसको अपने खुद से इसको क्या किया होगा, फील किया होगा, यस और नो, यस। तो यहाँ पर जो इसका मोशन होता है कुछ ऐसा रहता है, ऐसे ऐसे इसका मोशन रहता है, ठीक है। तो जब ऐसे इसका मोशन रहता है तो इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, कुछ कोन लाइक स्ट्रक्चर होता है। इसका कोन बनता है ना, कोन, आइसक्रीम का कोन देखा आप लोगों ने, यस और नो। आइसक्रीम का कोन कैसे रहता है, ऐसे रहता है कि रहता है, यस और नो, अंडरस्टैंड not. तो ऐसा कोन लाइक स्ट्रक्चर डिराइव होता है। चूंकि ये कोन लाइक स्ट्रक्चर डिराइव कौन कर रहा है, पेंडुलम कर रहा है, ठीक है। इसलिए इसे क्या कहते हैं, कोनिकल पेंडुलम कहते हैं, ठीक है। नाउ यह मैंने डेफिनेशन यहाँ पर लिख के दिया बच्चों। डेफिनेशन क्या है, a simple pendulum whose bob describe cone like structure while revolving in horizontal circle with constant speed, ठीक है, it's called conical pendulum. बच्चों यहाँ पर एक चीज ध्यान देना, do remember here, ये चीज ध्यान देना कि यहाँ पे स्पीड क्या होना चाहिए आपका, ये स्पीड मस्ट बी कांस्टेंट, आपका स्पीड कांस्टेंट रहना चाहिए। स्पीड कांस्टेंट नहीं रहेगा तो वहाँ पे एक बंदा दूसरे बंदे से क्या हो जाएगा, टकरा जाएगा वाइल डूइंग the formation, ठीक है। आ जाओ। अच्छा बच्चों, जब हम इसको करेंगे तो हमारा इक्वेशन मिलेगा, ठीक है। कोनिकल पेंडुलम करते समय हमने ये डेरिवेशन डिराइव किया होगा, यस और नो, यस। जब हमने कोनिकल पेंडुलम का डेरिवेशन डिराइव किया था तो हमें ये इक्वेशन मिला होगा, ठीक है। यहाँ पे ओमेगा क्या है, एंगुलर वेलोसिटी है, यहाँ पे जी क्या है, ग्रेविटी है, यहाँ पे एच क्या है, हाइट है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर बच्चों क्या रहेगा, ये आपका क्या रहेगा, हाइट रहेगा, ठीक है, ये आपका लेंथ रहेगा, यस और नो। यहाँ पे आपका क्या रहेगा, एम जी एक्ट करेगा, अंडरस्टूड और नॉट, यस, अंडरस्टूड और नॉट। तो ऐसे ही आपका क्या रहेगा बच्चों, यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, omega equal to under root G by H, ठीक है। ये आप लोगों ने रेगुलर लेक्चर में बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, इसको आप लोगों ने देखा होगा, omega equal equal to under root G by H, जहाँ पे हमने एच को क्या कर लिया था, एल कॉस थीटा कर लिया था, यस और नो, यस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, जैसे कि <clears throat> ये आपका फॉर्मूला बन गया। और ये किसके लिए है, फॉर एंगुलर स्पीड, ठीक है। इसी फॉर्मूले को अपन क्या कर सकते हैं और सिंप्लीफाई करके ऐसा बना सकते हैं, यस और नो? यस। कैसे बना ये फॉर्मूले से सर, ये फॉर्मूला कैसे बना? वी ऑल नो दैट, हम सबको पता है। क्या पता है? ओमेगा इक्वल टू 2 पाई एन, ये फॉर्मूला सबको पता रहेगा बच्चों, यस और नो? यस। तो अपन क्या करेंगे, इंस्टेड ऑफ ओमेगा, ओमेगा के जगह पे क्या पुट करेंगे, 2 पाई एन पुट कर देंगे। अगर यहाँ पे 2 पाई एन पुट किया, 2 पाई एन पुट कर दिया, ठीक है, इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, under root g by H हो जाएगा, ऐसा नो। तो एन को आप यहीं पर रखो और 2 पाई को यहाँ भेज दो, अंडरस्टूड, अंडरस्टूड और नॉट? यस। तो यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, और डिवाइड होके आपका इक्वेशन कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यस। तो यहाँ पे आपको दो फॉर्मूले आपको फिलहाल के लिए पता होना चाहिए, जिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक फॉर्मूला आपका क्या है बच्चों, एक फॉर्मूला आपका है ये वाला, जो कि आपका एंगुलर स्पीड को शो करेगा when the bob performing what, conical formation, ठीक है। और एक फॉर्मूला आपका ये, इसमें क्या रहेगा, जो आपका पेंडुलम है जो कोन लाइक स्ट्रक्चर ड्राइंग कर रहा है, ठीक है, फॉर्म कर रहा है, तो उसका फ्रीक्वेंसी क्या है, किस फ्रीक्वेंसी पे क्या कर रहा है वो पूरा यहाँ पर आपका फॉर्मेशन परफॉर्म कर रहा है। तो फ्रीक्वेंसी वगैरह निकालना है, टाइम पीरियड निकालना है, उसके लिए आपको बच्चों ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, अंडरस्टैंड और। तो इस तरह से बच्चों हमने लगभग सभी टॉपिक्स को क्लियर कर लिया है, ठीक है। इसमें आपको <clears throat> ये चीज़ें पता होना चाहिए कि हमने इस टॉपिक में मोस्ट ऑफ उन सभी टॉपिक्स को क्लियर करने की कोशिश की है जो आपके, आपके बोर्ड एग्जाम के अकॉर्डिंग आपके सिलेबस में टू ट्वेंटी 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 वन के अकॉर्डिंग आपको दिए गए थे, ठीक है। उसमें कुछ ऐसे टॉपिक्स थे जो रिड्यूस थे, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आए थे, मतलब आपका एग्जाम ही नहीं हुआ तो कैसे आएंगे, लेकिन वो आपके जो रिड्यूस सिलेबस थे वो बोर्ड ने हटा दिया है, तो वो आपके MHT CET में भी नहीं आने वाले हैं। तो कुछ रिड्यूस टॉपिक को हमने यहाँ से किक आउट किया है, लेकिन हमने जो गिवन पोर्शन थे उसको हमने मोस्ट ऑफली ट्राई किया है कि हमने उसको पूरा कवर किया जाए इन वन शॉट, ठीक है। I hope आप सबको ये पूरा सेशन समझ में आया होगा एंड I wish कि आप इसको पूरा सेशन को अच्छे से बार-बार देखेंगे, जमकर देखेंगे, इतना देखेंगे, इतना देखेंगे कि थारा भाई जोगेंद्र याद हो जाएगा, ठीक है। और अच्छे से पढ़ के क्या करेंगे, पूरे चैप्टर को लर्न कर लेंगे, अंडरस्टैंड और नॉट। और मैं आपको यही बोलूँगा लास्ट वर्ड, जो करेगा वो बढ़ेगा और जो भागेगा उसका कटेगा। अब आप सोच रहे हो क्या कटेगा, आपका नंबर कटेगा। अगर आप पढ़ाई से दूर भागोगे बच्चे तो आपका नंबर कटेगा। तो फिलहाल आपका MHT CET का एग्जाम बहुत कमिंग सून है, इज वेरी नियर। सो फट्टे पढ़ाई करो और वीडियो को बार-बार देख के इतना समझ लो, इतना समझ लो कि फिर आप टीचर बन जाओ, ठीक है। तो इसमें हमने मोस्टली सब टॉपिक को ख़त्म कर दिया है। अगले लेक्चर में हम फिर मिलने वाले हैं और इस टॉपिक से जुड़े जितने भी आपके MHT CET exam में क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है, मॉडरेट लेवल क्वेश्चन, वो सब हम अपन क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। So please stay tune and please study hard. Thank you and bye bye.